Hello students, I welcome you all once again to this channel Prabhavi competition. अपने सबका स्वागत करता हूँ। And guys, as you know, we are covering Cosmos publication. Cosmos publication की हम लोग ncert कवर कर रहे हैं। And this is gist of ncert, this is from six to to twelfth. ये ncert का gist है complete, जिसमें हम लोग इन शॉर्ट हम लोग बहुत सारा कंटेंट कवर कर सकते हैं। आपको पूरा ncert कवर नहीं करना है। If you are going for summary and something, उस तरीके का कुछ ढूंढ रहे हो तो इसके लिए बेस्ट है ये बुक, cosmos पब्लिकेशन की है, महेश बर्नवाल की ये कंपाइलेशन है, वेरी इंपॉर्टेंट। इसमें हम लोग आज इसका geography का मैंने ऑलरेडी एक वीडियो मैंने बना रखा है, जिसको आपने आई होप सो आपने देखा होगा प्लेलिस्ट पे, अगर नहीं देखा है तो जाके देखिए। इसका ये सेकेंड पार्ट है, this is of second part, animal husbandry and beyond. इससे पहले मैंने अप टू uh, यहाँ पे एग्रीकल्चर तक मैंने कवर कर रखा था। तो अगर आप डायरेक्ट इसको देख रहे हैं तो आई वुड सजेस्ट यू कि आप जाइए, इससे पहले वाली वीडियोस ज़रूर देखिए एंड देन इस वीडियो को कंटिन्यू कर सकते हैं। तो एनिमल हस्बेंड्री में we will start with the final points, एक एक करके हम देखेंगे। चैनल पर नए हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन को भी प्रेस कीजिएगा ताकि ऐसे ही वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। चलिए, पहला पॉइंट है, the twentieth livestock census report has been released by which ministry. So ये रिसेंट डेवलपमेंट है, ट्वेंटियथ लाइव स्टॉक सेंसस। तो आप सोचते होंगे कि uh, कहीं ना कहीं ह्यूमन का ही सेंसस होता है, ऐसा नहीं है। हमारी कंट्री में जो लाइव स्टॉक्स होते हैं, जो कैटल हैं, बुफेलो हैं, पिग्स हैं, सिप्स हैं, गोट हैं एंड अदर एनिमल्स, इनकी भी काउंटिंग होती है। That is called livestock census. And this is जो लेटेस्ट वाला है, ये ट्वेंटियथ लाइव स्टॉक सेंसस है। ये report this has been released by which ministry पूछा है, तो ये ministry of fisheries, animal husbandry and dairying के द्वारा, डेयरी डेयरिंग के द्वारा ये दिया गया है। Ministry of fisheries, animal husbandry and dairying. According to the number of twentieth livestock census, the total livestock includes cattle. Cattle का जो टोटल ओवरऑल हंड्रेड परसेंट में जो इनका कंपोजिशन है वो thirty five point nine four percent है। वही अगर बात करें भैंसों की, यानी कि बुफेलोज की, तो वो twenty point four five percent है। गोट की twenty seven point eight zero percent है। सिप यानी कि भेड़ वगैरह की, इसकी है थर्टीन पॉइंट एट सेवन और पिग्स की है one point six nine seven, six nine percent. Animals, other animals हो सकता है कुछ और भी जो बच गए वो वाले मिला दिए जाए तो बहुत कम है इनका परसेंटेज। मतलब जो हमारा कॉम्पोजिशन है वो मेनली कैटल का, यानी गाय वगैरह का, बुफेलोज का है, गोट का है, सिप का है और पिग्स का है। चलिए आगे बढ़ेंगे। Which state has highest density of cattle per hundred hectare gross agricultural area? तो ये है बिहार। बिहार में पशु बहुत ज़्यादा होते हैं। कैटल पर हंड्रेड हेक्टेयर के हिसाब से देखें तो ये हाईएस्ट डेंसिटी वाला स्टेट है। इनफैक्ट यहाँ पे इंडिया का सबसे ज़्यादा डेंसिटी वाला ये स्टेट भी है ह्यूमन में अगर देखा जाए तो। 1106 यहाँ पे ह्यूमन पर स्क्वायर किलोमीटर में ह्यूमन रहते हैं, 1106 एवरेज। तो ये है, मतलब कैटल के हिसाब से भी सबसे ज़्यादा यहाँ पे रहते हैं और ह्यूमंस के हिसाब से भी। Which is the most lactating goat breed in India? Lactating का मतलब है जो दुधारू, सबसे ज़्यादा लैक्टेटिंग गोट कौन सी है, तो वो है जमुना परी। जमुना परी इसका नाम है, ठीक है, Jamuna Pari. Where is the Tharparkar species, Tharparkar species of cow found? तो थरपरकर एक स्पेसी है किसका? काउ का, काउ का स्पेसी है। And this is found in the border areas of Rajasthan. Border areas of Rajasthan यानी कि जैसे कि बाड़मेर, जोधपुर, जैसलमेर, इस तरीके के एरिया में ये पाई जाती है Tharparkar species. According to twentieth livestock census, the largest increase in the number of animals was observed in West Bengal, that is 23% का इंक्रीज हुआ है, and followed by Telangana 22% के साथ सेकेंड नंबर पे है। Which rank does India holds in world milk production? तो भारत का स्थान नंबर वन है, हम लोग मिल्क में नंबर वन है, ठीक है, मिल्क में हम लोग नंबर वन है, ठीक है, प्रोडक्शन वाइज देखा जाए तो मिल्क में हम लोग नंबर वन है। चाय में, टी में भी हम लोग नंबर वन है, मिल्क टी ये सब में हम लोग नंबर वन है। नेक्स्ट है who is known as father of white revolution? तो एक साउथ इंडियन है, इनका नाम है Verghese Kurien, very important. Verghese Kurien साहब को फादर ऑफ वाइट रिवोल्यूशन यानी कि मिल्क से रिलेटेड का जो रिवोल्यूशन है, इन इसमें इनका बहुत बड़ा हाथ है। Chicken egg is made up of which mineral? तो ये बना होता है कैल्शियम कार्बोनेट का। चिकन का जो एग होता है ना, वो कैल्शियम कार्बोनेट का बना होता है, ठीक है। Which is the highest egg laying hen breed in world? Highest egg laying hen जो है वो है लेघॉर्न। लेघॉर्न वर्ल्ड का अगर देखा जाए तो हाईएस्ट एग लेइंग जो हेन है वो उसका ब्रीड का नाम है लेघॉर्न। अब हम देखेंगे central animal breeding farms in India. तो एक है सूरतगढ़ में, सूरतगढ़ पड़ता है गंगानगर डिस्ट्रिक्ट के पास पड़ता है ये, सूरतगढ़ राजस्थान में है, ठीक है। देन अल्मा अलमाधी है, ये तमिलनाडु में है। धाम रोड है, ये गुजरात में है।
एनिमल ब्रीडिंग फार्म्स हैं ये यहाँ पे बड़े बड़े। अन-, अंदेश नगर ये उत्तर प्रदेश में है, चिपलीमा एंड सुनाबेदा ये उड़ीसा में है, एंड, उम, आपका हैसरघट्टा, हैसरघट्टा जो है, हैसरघट्टा बोलते हैं इसको, ये है कर्नाटक में। नेक्स्ट है operation flood is related to which sector, तो ये है मिल्क प्रोडक्शन एंड डिस्ट्रीब्यूशन से रिलेटेड है operation flood. White revolution, operation flood, ये सब मिल्क प्रोडक्शन से ही, मिल्क से ही रिलेटेड है। Where is central भीड़ ब्रीडिंग फार्म लोकेटेड, तो ये है, अ, हिसार हरियाणा में। सेरीकल्चर, सेरीकल्चर क्या होता है? It is a rearing of, it is refers to, it refers to rearing of silk worm for silk production. Silk production organised in China. Initially China, China ने तो इसको छुपा के रखा था। चाइना ने, अ, कई सालों तक, कई सौ सालों तक इनफैक्ट मैं बोलूँ तो ये बाकी किसी को पता ही नहीं चला कि ये क्या होता है, सिल्क चीज़ क्या है, उसका प्रोडक्शन कैसे होता है। बट लेटर ऑन डिस्क्लोज हुई चीज़ें, तो सिल्क प्रोड्यूसिंग, अ, प्रोडक्शन जो है it was first organised in China. Then India is the second largest producer of silk after China. Top पे है चाइना, देन आप, आप हमारी कंट्री है नंबर 2 पे। हम देखेंगे phases of operation flood. Phase 1 में क्या हुआ, this was the duration wise देखा जाए तो this was from July 1970 to March 1981, and phase 2 was from, um, April 1981 to March 1985। वही अगर बात करें फेज 3 की तो ये था अप्रैल 1985 से लेकर मार्च 1996 तक, एंड फेज 4, uh, अप्रैल 1996 से लेकर मार्च 2000 तक चला है। So this has been done in, uh, phase wise, आपको मैंने 4 फेज बता दिया। What are the 3 major varieties of buffaloes indigenous breed? Indigenous का मतलब है लोकल, मतलब इंडिया का, लोकली, ठीक है, इंडिया का होगा तो उसे इंडिजिनस यानी कि हमारे, अ, अपना जो ब्रीड है बुफेलो का वो है मुर्रा, वेरी इंपॉर्टेंट, बहुत दूध देती है ये। नीली रवि एंड जफराबादी, मुर्रा, नीली रवि और जफराबादी, इसमें मुर्रा जो है ना बहुत दूध देती है भाई साहब, बहुत दूध देती है। अब हम देखेंगे लाइफ स्टॉक पॉपुलेशन जो गिनती हुई थी इनके सेंसस के हिसाब से, उसको chart wise already this, uh, data we have discussed, but chart wise देख लो, कैटल सबसे ज़्यादा यहाँ पे 35%, uh, more than 35, approximately 36, uh, 35.94 precisely. Then, uh, goat 27.8%, buffalo 20.45%. Then comes to this, uh, pig, pig segment, uh, sorry, sheep, sheep is 13.887 and pig is, uh, 1.69, others जो हो गया 0.25%.
According to twentieth national livestock census 2018, the largest number of cattle in India is Uttar Pradesh. Uttar Pradesh में लार्जेस्ट है, बट डेंसिटी वाइज पूछा जाए तो बिहार में, डेंसिटी वाइज बिहार में सबसे ज़्यादा है। And Rajasthan, Madhya Pradesh and West Bengal, henceforth, मतलब कि उत्तर प्रदेश के बाद राजस्थान, फिर मध्य प्रदेश, फिर West Bengal. Where is the Central Goat Research Institute located? तो यह है मथुरा, उत्तर प्रदेश में, मथुरा उत्तर प्रदेश में। टाइप्स ऑफ सिल्क्स देखेंगे तो एक टाइप होता है mulberry. Mulberry it accounts for 79.24% of India silk production, सबसे ज़्यादा इसी का होता है। लीडिंग प्रोड्यूसर इसमें कर्नाटक है। फिर आता है तुषार, पेल येलो कलर का ये होता है, लीडिंग प्रोड्यूसर इसमें झारखंड है। फिर आता है एरी, एरी सिल्क, ये सॉफ्ट होता है, लेस ब्राइट होता है, रफ होता है, लाइट ब्राउन कलर का ये होता है एंड लीडिंग प्रोड्यूसर इसमें है आसाम। और लास्ट में आता है मूगा। मूगा एक बहुत इंपॉर्टेंट ये भी है, गोल्डन येलोइश कलर का होता है, लीडिंग प्रोड्यूसर इसमें आसाम ही है। ठीक है, ईरी और मूगा में आसाम टॉप पे है, बाकी मलबरी सबसे ज़्यादा कर्नाटक में होता है। Three training centers have been established for beneficial training and knowledge of milk business in the country. इसमें एक है एनडीआरआई, जिसका फुल फॉर्म है national dairy research institute, NDRI national dairy research institute Karnal में ये है। नेक्स्ट है मान सिंह इंस्टीट्यूट ऑफ ट्रेनिंग, यह है मेहसाना में। और थर्ड वन है regional centres have been set up at G Desai training institute Palanpur, ये बांस बान बनस कंठा में पड़ता है। एक है सिलीगुड़ी में, एक है जालंधर में और एक है ईरोड तमिलनाडु में। ठीक है, फिर आता है इधर ईरोड आई थिंक केरल में। सेंट्रल बुफेलो रिसर्च इंस्टीट्यूट, जिसे हम सी बी आर आई बोलते हैं, has been established in Hisar district of Haryana state for research on buffaloes breed. Buffaloes के ऊपर रिसर्च के लिए बनाया गया। Now we'll see mineral resources. We have covered agriculture and animal husbandry. Agriculture तो पहले वाले ही वीडियो में कर दिया था, अभी एग्रीकल्चर हस्बेंड्री हमने देख लिया। Now next topic is mineral resources of India. Mineral resources की क्लासिफिकेशन की बात करें तो इसे हम मिनरल्स को कैसे डिफाइन किया जा सकता है। एक तो हम मेटालिक ग्रुप में रखते हैं, दूसरा नॉन मेटालिक में और तीसरा एटॉमिक ग्रुप में रखते हैं। तो मेटालिक वाले में भी दो डिवीजन है, इसमें एक फेरस है, वैसा जो आयरन वाले कंटेंट होते हैं जिसमें उनको फेरस बोलते हैं, और एक होता है नॉन फेरस। तो फेरस में आता है आपका आयरन और मैग्नीज, और नॉन फेरस में कॉपर और बॉक्साइट आता है। बॉक्साइट इज ए, ये एक अयस्क है इनफैक्ट एल्यूमिनियम का। तो कॉपर और बॉक्साइट जो है नॉन फेरस है, फेरस में आयरन और मैग्नीज हो गया। वही बात करें नॉन मेटालिक में तो आपको यहाँ पे भी दो डिवीजन देखने को मिलेगा, एक तो फ्यूल्स हो जाएंगे और दूसरे अदर्स हो जाएंगे। तो फ्यूल में आपको पहला मिलेगा कोल, बहुत ज़्यादा यूज होता है, इसको एज ए फ्यूल यूज़ करते हैं।
पहले तो इसके रेलवे इंजन भी आते थे। फिर पेट्रोलियम, आप कार वगैरह में क्या भरते हो, अपने बाइक में क्या भरते हो, पेट्रोलियम, यानी कि पेट्रोल। पेट्रोलियम प्रोडक्ट में सारी चीज़ें आ जाती है, पेट्रोकेमिकल भी आ जाएगा आपका, पेट्रोल भी आ जाएगा, डीजल भी आ जाएगा। अदर में आपको माइका दिख रहा है, लाइमस्टोन दिख रहा है। फिर एटॉमिक में बात करें तो यूरेनियम एक बहुत इंपॉर्टेंट रिसोर्स है एटॉमिक एनर्जी के लिए। थोरियम, इल्मेनाइट एंड बेरिलियम, ये सब एटॉमिक आपके मिनरल्स हैं। यहाँ पे देखिए which is the most important mineral rich rock system of India, तो ये है धारवाड़ सिस्टम। धारवाड़ सिस्टम यहाँ पे सबसे ज़्यादा मिनरल, अ, पाए जाते हैं। जो भी मिनरल मैंने बताया, ferrous, non ferrous, metal, non metal and so on, atomic. Which part of India has largest reserves of mineral resources, तो ये है साउथ ईस्ट, अपना इंडिया का जो साउथ ईस्ट पार्ट है वहाँ पे सबसे ज़्यादा जो है मिनरल पाए जाते हैं। विच इज़ द, तो आप इसीलिए उड़ीसा में देखना बहुत ज़्यादा मिनरल रिसोर्स पाया जाएगा। झारखंड, अ, फिर आपका छत्तीसगढ़, ये सब मिनरल रिच स्टेट है। इनफैक्ट थोड़ा बहुत आपको, अ, नीचे आओगे तो और भी मिलेगा। केरल में आपका यूरेनियम, थोरियम, ये सब चीज़ें ज़्यादा होती हैं। Which is the richest state of India in terms of mineral, uh, resource, तो ये है Karnataka. Which state of India is leading state in mineral production, तो ये है उड़ीसा, एज डिस्कस्ड, अभी मैंने बताया भी था आपको। टाइप्स ऑफ आयरन ओर्स की बात करें तो आपको आयरन ओर्स के टाइप, आयरन से रिलेटेड जो ओर्स होते हैं, ओर्स जो खदानें होती हैं उसमें, अ, ओर्स में आपको मैग्नेटाइट आएगा जिसे F E three O four formula है, इसका केमिकल फार्मूला। हेमेटाइट आता है F E two O three के हिसाब से। Limonite two F E two O three three H two O and siderite, चार इसके टाइप दिख रहे हैं। तो इसमें आपको हेमेटाइट जो है वो सबसे अच्छा आयरन माना जाता है, magnetite, hematite, limonite and siderite. Next है iron is found in which type of rocks in India, तो ये धारवाड़ सिस्टम वाले जो रॉक्स होते हैं वहाँ पे पाए जाते हैं। In which state is famous iron ore mine Kudremukh located, so ये लोकेटेड है कर्नाटक में। Which mineral is found in Nathra Kipal region of Rajasthan, तो ये है आयरन ओर, यहाँ पे पाया जाता है आयरन ओर, ठीक है। नथरा किपाल रीजन जो है राजस्थान का, वहाँ पे आयरन ओर पाया जाता है। Which mineral is associated with Bailadila, Bailadila mines ये आयरन के लिए फेमस है, बैलाडीला आयरन के लिए फेमस है। The highest production of copper, copper का जो हाईएस्ट प्रोडक्शन होता है ये मध्य प्रदेश के रीजन में होता है। वैसे आपने एक नाम सुना होगा खेतरी डिस्ट्रिक्ट, वहाँ पे भी कॉपर का अच्छा खासा प्रोडक्शन होता है, बट हाईएस्ट पूछा है तो ये मलजखंड रीजन है मध्य प्रदेश का। और वाइल इट्स मैक्सिमम रिजर्व जो है ये खेतरी रीजन जो है, खेतरी राजस्थान में है, ठीक है। प्रोडक्शन अलग चीज़ है और रिजर्व अलग चीज़ है। हो सकता है कि कहीं पे बहुत ज़्यादा रिजर्व है बट, बट वहाँ पे माइनिंग नहीं की जा रही, उसकी, उसका प्रोडक्शन नहीं किया जा रहा है। हो सकता है कहीं पे थोड़ा कम ही रिजर्व हो बट वहाँ से बहुत सारी चीज़ें निकाली जा रही हैं। तो हाईएस्ट प्रोडक्शन के मामले में मल, मलाजखंड रीजन जो है, अ, मध्य प्रदेश का वो टॉप पे आता है।
Asia's best zinc and lead ore reserve are available in which region? Asia का बेस्ट जिंक, अब बताओ एशिया में तो कई सारी कंट्री हैं, इंडिया है, चाइना है, पाकिस्तान है, and so on, Myanmar, Philippines, South East Asian, ASEAN वाली कंट्री है, इंडोनेशिया। तो Asia's best zinc and lead ore reserves, this is available in Bhilwara district of Rajasthan, best zinc और lead. Jaduguda, Jaduguda is famous for which mineral? तो ये पड़ता है आपका, अ, केरल में और ये यूरेनियम के लिए बहुत ज़्यादा फेमस है। Jaduguda is famous for uranium in Kerala. Next will move to the this side and first यहाँ पे देखिए large deposits of which minerals are found in Vindhyan rocks. तो विंध्यन रॉक्स में पाए जाते हैं limestone, limestone. Bauxite is major ore of, मैंने पहले भी बताया था, एल्यूमिनियम का बहुत इंपॉर्टेंट ये मेजर ओर है, uh, bauxite. Which state are two leading bauxite producers? तो एक तो आपको उड़ीसा आएगा, दूसरा गुजरात। उड़ीसा और गुजरात सबसे ज़्यादा बॉक्साइट उड़ीसा में होता है, फिर दूसरे नंबर पे आपका गुजरात आता है। Which is leading tin producing state in India? So this is Chhattisgarh. Chhattisgarh is the right answer. Which state of India is largest producer of asbestos? Asbestos सबसे ज़्यादा आंध्र प्रदेश में होता है, आंध्र प्रदेश में सबसे ज़्यादा एस्बेस्टस होता है। The largest mica strip in India is found in Hazaribagh. Hazaribagh कहाँ पड़ता है? झारखंड में। देखिए बिहार में भी माइका खूब है, क्योंकि बिहार पहले, बिहार और झारखंड दोनों साथ में थे, तो वैसे सबसे ज़्यादा झारखंड में ही है। लार्जेस्ट माइका स्ट्रिप है ये हजारीबाग डिस्ट्रिक्ट है झारखंड में। वैसे फिर गया मुंगेर भी आपको पड़ता है, गया मुंगेर में तो वैसे देखा जाए टॉप पे तो आपको बिहार आएगा माइका के प्रोडक्शन में, बट एक स्ट्रिप है, लार्जेस्ट स्ट्रिप जो है वो हजारीबाग में है झारखंड में। Where is the best type of marble found in India? Best type of marble पाया जाता है मकराना राजस्थान में। मार्बल राजस्थान मार्बल के लिए बहुत फेमस है, यहाँ पे हर जगह, अ, UP, Bihar and so on, हर जगह यहाँ पे सप्लाई होती है। मार्बल बहुत फेमस है यहाँ पे Makrana. Which state has monopoly in chromite, chromite production में मोनोपोली मतलब कि यहीं पे होता ही है बस, तो ये उड़ीसा है, उड़ीसा। मेजर मिनरल रीजन्स देख लीजिए, यहाँ पे आपको पहले कोड से देख लीजिए, अ, ये सिंबल्स देख लीजिए थोड़ा सा। मैग्नीज का ये ऐसा शेप है, बॉक्साइट का देख सकते हैं, oil field, lead, coal, iron ore, copper ore, sulphur, mica and gold आपको ये सब मिल रहा है। और यहाँ पे देखिए, अ, ए को दिया गया है north eastern peninsular belt, central belt, south belt, ऐसे करके। तो यहाँ पे देखिए ये बेल्ट वाइज आपको यहाँ पे दिख रहा होगा। अ, सबसे पहले देखते हैं, अ, यहाँ पे देखिए ये इधर वाले पार्ट, पार्ट में आप देखिए, इधर वाले पार्ट में क्या दिख रहा है आपको, थोड़ा मैं छोटा कर लेता हूँ ताकि ये आपको पूरा दिखे, ठीक है। यहाँ पे देखिए, अ, ये जो कॉपर ओर है, देखिए राजस्थान वाला, राजस्थान वाला खेतरी बेल्ट है ये, खेतरी बेल्ट है ये वाला। फिर आपको यहाँ पे सल्फर ये दोनों दिख रहे हैं और एक आपको लीड का यहाँ पे दिख रहा होगा एंड सो ऑन। ये सब सिंबल देख लीजिए एक बार, आप बस इसको नज़र मारिए, इतना आपको, अ, रटना नहीं है, नज़र मारिए, ठीक है। आगे बढ़ेंगे। There are three gold fields in India. एक कोलार है जो कि, अ, कर्नाटक में पड़ता है, एक हुत्ती गोल्ड फील्ड है, दोनों बेसिकली कर्नाटक में है। एक है रामगिरी गोल्ड फील्ड, ये आंध्र प्रदेश में है। लेकिन आपको मैं एक और बताता हूँ, जमुई। जमुई में अभी पता चला है रिसेंटली, बिहार में ये डिस्ट्रिक्ट है, यहाँ पे इंडिया का सबसे बड़ा गोल्ड का रिजर्व यहाँ पे ऐसा मानना है कि यहाँ पे है, लेकिन इससे खनन नहीं किया जाता है। तो कोलार गोल्ड फील्ड से तो होता है और आपका हुत्ती से भी होता है, रामगिरी से भी होता है, बट जमुई अभी तक अनटच्ड है, यहाँ से अभी तक नहीं किया जा रहा है। बट सबसे ज़्यादा इंडिया का जो है गोल्ड यहीं पे है। In Orissa high quantity, high, uh, high quality iron ore is extracted from, uh, Badam Pahar mines. Uh, this is in Mayurbhanj district, uh, Keonjhar and Keonjhar, ठीक है। Sambhar lake, Sambhar lake product, produces 6.7% of India's total salt production. ये लेक जो है ये राजस्थान में पड़ता है, ठीक है। यहीं पे कियोलादो, अ, बर्ड सेंचुरी भी है और भरतपुर सेंचुरी जिसे कहते हैं, सांभर लेक वहीं पे है, ठीक है। या ये इंडिया का सबसे ज़्यादा जो सॉल्ट प्रोडक्शन यहाँ से होता है यही से होता है, 6.7% ऑफ इंडियाज टोटल सॉल्ट प्रोडक्शन यही से होता है। नेक्स्ट है quartzite. Quartzite is the metamorphic, uh, form of which stone. Metamorphic का मतलब होता है बदला हुआ रूप। ये होता है सैंडस्टोन से ही, सैंडस्टोन जो होता है वो बदल जाता है और क्वार्टजाइट बनता है। नेक्स्ट है यहाँ पे आपको इंडियाज, uh, पहले इधर देख लेते हैं, where are granite strips and slates made in India. तो ये ललितपुर, अ, जगह है एक उत्तर प्रदेश में, यहाँ पे बनता है ग्रेनाइट स्ट्रिप और क्या था स्लेट, अ, ये बनता है ललितपुर उत्तर प्रदेश में। Which nuclear mineral is found on the coast of Kerala, तो ये मोनाजाइट पाया जाता है यहाँ पे, monazite. India's contribution in global mineral production देखेंगे, मिनरल के नाम एक तरफ देखिए और वर्ल्ड में इंडिया का जो रैंक है और, अ, कंट्रीब्यूशन देखेंगे। तो एलुमिना जो है इंडिया वर्ल्ड में जो है, अ, ये कंट्रीब्यूशन इसका 5.12% है और वहीं इंडिया की रैंक है फोर्थ। क्रोमाइट में थर्ड रैंक पे है इंडिया और 10.18% इंडिया का कंट्रीब्यूशन है वर्ल्ड में। वही अगर बात करें बेराइट की तो ये सेकंड नंबर पे इंडिया है यहाँ पे 13.40% के साथ। कोल एंड लिग्नाइट में इंडिया अगेन सेकंड पोजीशन पे है 9.1% of the world contribution. Iron में इंडिया फोर्थ नंबर पे है 8.09% के हिसाब से एंड जिंक में इंडिया का फोर्थ रैंक है 3.82% के हिसाब से। वही बात करें क्रूड स्टील में, so India ranks second again with 5.89%।
एल्यूमिनियम में थर्ड रैंक पे है इंडिया एंड 5.78% कंट्रीब्यूशन है। वही अगर बात करें कॉपर की तो थर्टींथ रैंक है इंडिया का और कंट्रीब्यूशन छोटा है, अ, बिकॉज कॉपर सबसे ज़्यादा कहाँ होता है, ये चिली में होता है, चिली में। और इंडिया में ये वर्ल्ड का 1.69% होता है। वही अगर बात करें मैग्नीज की तो मैग्नीज में India ranks seventh and contribution is 5.13%। Crude oil में इंडिया ट्वेंटी सिक्स रैंक करता है एंड कंट्रीब्यूशन छोटा है 0.71%। बॉक्साइट में इंडिया फिफ्थ रैंक पे है, कंट्रीब्यूशन भी बहुत बड़ा नहीं है, 6.29% है, बट बहुत है। सीमेंट में इंडिया सेकेंड रैंक पे है, uh, with the contribution of 8.29%। Graphite, natural graphite की बात करें तो सेकेंड रैंक पे है इंडिया, परसेंटेज यहाँ पे मेंशन नहीं किया गया। रॉक फॉस्फेट, एपेटाइट वगैरह देखा जाए तो यहाँ पे सिक्सटीन्थ रैंक है इंडिया का with very less percentage 0.62%। Lead में इंडिया फोर्थ पे है एंड 4.79% इसका कंट्रीब्यूशन है। मैग्नीज में, अ, सॉरी, मैग्नेसाइट में इसका सेवनटीन्थ रैंक है विथ 0.33% कंट्रीब्यूशन। अब हम देखेंगे important mineral reserves and their producing regions. तो निकेल की बात करें तो निकेल जो होता है ये होता है उड़ीसा, झारखंड और नागालैंड में। मेजर की बात करें तो टॉप पे आता है झारखंड और एरिया जो है कटक और, अ, कियोल, क्योंझार यहाँ पे सबसे ज़्यादा होता है। वही अगर बात करें टंगस्टन की, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, आपने सुना होगा बल्ब में जो लाइट जलती है ना, वो वायर होता है वो टंगस्टन का बना होता है। तो ये, अ, ये इसका प्रोडक्शन ज़्यादा होता है। मेजर देखे तो कर्नाटक में, राजस्थान में और आंध्र में, आंध्र प्रदेश में सबसे ज़्यादा देखा जाए तो मेजर प्रोड्यूसर, अ, राजस्थान और महाराष्ट्र है। और देगाना एक राजस्थान में जगह है, वहाँ पे इसका प्रोडक्शन ज़्यादा होता है। Fire clay, fire clay Gondwana region में होता है and territory, uh, tertiary coal reserves वगैरह एरिया में इसका प्रोडक्शन देखा जाता है। एंड मेजर रिजर्व्स है, सॉरी, इसके मेजर प्रोड्यूसर इसका गुजरात और राजस्थान है। और झरिया में इसका जो है झारखंड में पड़ता है, रानीगंज वेस्ट बंगाल में भी इसका होता है, ठीक है, झरिया और रानीगंज में। फिर अगर बात करें फ्लोराइट की, तो फ्लोराइट में, अ, रिजर्व सबसे ज़्यादा गुजरात और राजस्थान में है। वही प्रोडक्शन गुजरात और महाराष्ट्र सबसे ज़्यादा इसका करता है and Gujarat and Rajasthan region में ये ज़्यादा पाया जाता है एज डिस्कस्ड। फिर हम बात करें कोइलेनाइट, जिसे हम चाइना क्ले कहते हैं, चाइना क्ले राजस्थान और गुजरात में इसका रिजर्व सबसे ज़्यादा है। वही बात करें, अ, प्रोडक्शन में तो राजस्थान और गुजरात ही यहाँ पे सबसे आगे है। और, अ, नेक्स्ट आता है गार्न-, गार्नेट। गार्नेट का रिजर्व तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश में ज़्यादा है। तमिलनाडु और उड़ीसा इसका प्रोडक्शन ज़्यादा करते हैं। गंजम डिस्ट्रिक्ट उड़ीसा का टॉप पे आता है। एस्बेस्टस का जो, अ, रिजर्व है राजस्थान और कर्नाटक में ज़्यादा है। राजस्थान और आंध्र प्रदेश में इसका प्रोडक्शन सबसे ज़्यादा होता है। और कडप्पा जो कि आंध्र प्रदेश का डिस्ट्रिक्ट है वहाँ पे सबसे ज़्यादा इसका देखा गया है प्रोडक्शन।
फेल्सपर, फेल्सपर राजस्थान और तेलंगाना में रिजर्व सबसे ज़्यादा है, राजस्थान और तेलंगाना ही इसको प्रोड्यूस भी करता है। सल्फर जम्मू एंड कश्मीर में सबसे ज़्यादा रिजर्व है। उड़ीसा और केरल, हरियाणा ये सब ज़्यादा इसको प्रोड्यूस करती हैं। पायरोफिलाइट, पायरोफिलाइट मध्य प्रदेश और उड़ीसा में सबसे ज़्यादा है। देखिए रिजर्व होना अलग चीज़ है, पहले भी मैंने बताया था, और प्रोडक्शन करना अलग चीज़ है। जैसे कि आप देखिए पायरोफिलिट मध्य प्रदेश और उड़ीसा में ज़्यादा है, बट आंध्र प्रदेश और राजस्थान इसको सबसे ज़्यादा प्रोड्यूस करते हैं। वैसे ही क्यानाइट रिजर्व तो सबसे ज़्यादा तेलंगाना और आंध्र प्रदेश में है, बट प्रोडक्शन करता है सबसे ज़्यादा महाराष्ट्र और कर्नाटका। सिलीमानेट, सिलिमानाइट जो है ये उड़ीसा, तमिलनाडु और यूपी में सबसे ज़्यादा रिजर्व है, वही प्रोडक्शन में महाराष्ट्र और आंध्र प्रदेश सबसे ज़्यादा इसमें टॉप पे आता है। एंडेल्यूसाइट ये उत्तर प्रदेश और झारखंड में सबसे ज़्यादा रिजर्व है, उत्तर प्रदेश इसको प्रोड्यूस ज़्यादा करता है। टॉक या फिर सोप स्टोन की बात करें, स्टीटाइट की बात करें तो राजस्थान और उत्तराखंड में ज़्यादा रिजर्व है, वही राजस्थान और आंध्र प्रदेश का प्रोडक्शन ज़्यादा करते हैं। छोटा नागपुर प्लेटू जो है it is known as Ruhr of India. Ruhr जो है जर्मनी का एक शहर है जहाँ पे बहुत ज़्यादा मिनरल्स पाए जाते हैं। छोटा नागपुर का प्लेटू जो है इसको कंपेयर किया जाता है Ruhr of, actually Ruhr of India इसको बोला जाता है, क्योंकि रूहर जो है जर्मनी में पड़ता है और बहुत ज़्यादा वहाँ पे प्रोडक्शन होता है, तो रूहर से कंपैरिजन किया जा रहा है। अब देखेंगे हम एनर्जी, एनर्जी से रिलेटेड देखते हैं। पहले देखेंगे एनर्जी रिसोर्सेज, तो इसको दो भागों में बांट दीजिए, रिन्यूएबल और नॉन रिन्यूएबल। रिन्यूएबल ऐसी चीज़ें हैं जिसको रिन्यू होती रहती हैं, मतलब सडन इसको ख़त्म नहीं किया जा सकता है, बट नॉन रिन्यूएबल रिसोर्सेज जो हैं वो ख़त्म हो जाएंगे अगर बहुत ज़्यादा यूज करोगे तो, क्योंकि इनका जो प्रोसेस है बनने का काफ़ी ज़्यादा टाइम लगता है, तो दो सौ चार चार सौ मिलियन, अ, ईयर्स लग जाते हैं कोल को बनने में, पेट्रोलियम को बनने में। तो रिन्यूएबल रिसोर्सेज बहुत अच्छी रिसोर्सेज होती हैं, इसको आप जितना यूज कर लो आप ख़त्म नहीं करोगे, but non renewable resource use करोगे ज़्यादा तो हमारे फ्यूचर जनरेशन के लिए दिक्कत हो सकती है। ठीक है, तो रिन्यूएबल में क्या क्या आएगा? सोलर एनर्जी, भैया सन की एनर्जी क्या ख़त्म होगी, विंड एनर्जी क्या हवा कभी बंद हो सकती है? नहीं। हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी, वाटर भी ख़त्म नहीं होगा। Biogas, geothermal energy, geothermal energy मतलब धरती से निकली हुई गर्म जो थर्मल थर्म होता है ना, उसे जियोथर्मल एनर्जी कहते हैं। ये लेह वगैरह में, हिमा-, हिमाचल वगैरह में ज़्यादा देखा जाता है, पहाड़ी एरिया में। टाइडल एनर्जी, टाइड जब आते हैं तो टरबाइन लगा के उसको एनर्जी में कन्वर्ट कर लिया जाता है। वैसे ही energy produce from the trash and debris, this is, this all are categorised under renewable resources. वही अगर बात करें नॉन रिन्यूएबल रिसोर्सेज की तो यहाँ पे कोल आता है, कोल ख़त्म हो जाएगा भैया, पॉल्यूशन भी बहुत करता है। पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स, न्यूक्लियर, इसके अलावा नेचुरल गैस और shale gas, these all are non renewable resources.
What is correct sequence of fraction of sources of total electrical energy produced in India? तो सबसे ज़्यादा थर्मल होता है, फिर आता है इक्वेटिक, फिर आता है एयर, फिर आता है molecular. Jawaharlal Nehru National Solar Mission was started in which year? तो ये स्टार्ट हुआ था 2009 में। Jawaharlal Nehru National Solar Mission was started in year 2009। The objective of Jawaharlal Nehru National Solar Mission was to establish a grid of 20,000 megawatt capacity by the year 2022. बीस हज़ार मेगावाट का एक ग्रिड बनाना इसका मिशन था, मिशन था बाय द ईयर अपना यही साल जो 2022 चल रहा है। Kakrapar nuclear power plant is installed in which state? तो ये स्टेट है Gujarat. Kakrapar nuclear power plant ये इंस्टॉल्ड है गुजरात में। Which is the leading petroleum producing state in India? तो ये भी गुजरात ही है। गुजरात में सबसे ज़्यादा पेट्रोलियम प्रोडक्शन होता है। इन विच स्टेट, वैसे एक बॉम्बे हाई करके जगह है जो कि महाराष्ट्र में पड़ता है, वहाँ पे भी मतलब एक ही साइट पर सबसे ज़्यादा होता है वहाँ पे पेट्रोल का production. In which state is the petrol producing area Lunej, Lunej located? तो ये लुनेज जो है गुजरात में ही लोकेटेड है। India is mostly dependent on fossil fuels. Fossil fuels ऐसे फ्यूल्स होते हैं जैसे कि आपका पेट्रोलियम हो गया, डीजल, पेट्रोल, ये सब फोजिल फ्यूल्स है। क्योंकि फोजिल्स दब जाती थी और दबने के बाद फिर उनका इंटेंस हीट और प्रेशर की वजह से वो फोजिल फ्यूल बन जाती हैं, पेट्रोल और ये सब बनती हैं। So India is mainly dependent on fossil fuels for commercial energy out of total installed power capacity of India. Okay, 69.4% is from thermal power. This includes coal, petroleum and natural gas. 14.8% is from the renewable energy sources, जिसमें विंड, सोलर एक्सेट्रा, बायोगैस वगैरह आ जाएंगे। 13.9% from hydro power and 1.9% from nuclear power. वही अगर इलेक्ट्रिकल पावर की बात करें तो ये 1.9% में ही आता है। Similarly about 60% of non commercial energy. Commercial energy और नॉन कमर्शियल एनर्जी अलग अलग है। नॉन कमर्शियल एनर्जी में क्या क्या आएगा, जैसे फायर वुड कर आप लकड़ी जैसे महिलाएं चुन के लाती हैं जंगल वगैरह से, उसको यूज कर लेती है, तो एक नॉन कमर्शियल एनर्जी है। बट जो थर्मल एनर्जी है उसको तो बेचा जाता है, आप जानते हैं, तो एक कमर्शियल एनर्जी है। अलॉन्ग विथ डंग जो होता है, काउ, काउ डंग, उससे जो नहीं उपले आपने देखे होंगे गाँवों में बनाते हैं लोग, 30% वहाँ से भी आता है, एंड वेस्ट मटेरियल से 10% आता है। This, this all are also considerable importance, इनको दिया गया इंपॉर्टेंस इन सबको भी। फिर देखिए Rana Pratap Sagar dam is located in which state? तो ये कोटा, कोटा जो कि राजस्थान में पड़ता है, कोटा आपने सुना होगा, आईआईटी के लिए बहुत फेमस है ये, बट राणा प्रताप सागर डैम के लिए भी फेमस है, इसको भी मत भूलना, ठीक है। चलिए आगे बढ़ेंगे।
Which state holds first position in production of wind energy? तो ये है तमिलनाडु। तमिलनाडु होल्ड करता है फर्स्ट पोजीशन, क्योंकि ये सी शोर के साथ लगा है ना, तो उधर से जो हवाएं आती है अरेबियन सी से या फिर बे ऑफ बंगाल से, मेनली अरेबियन सी की तरफ तो केरल है, तो वहाँ पे जो हवाएं आती हैं उसको ये लोग विंड टरबाइन लगा के, विंड जनरेटर टरबाइन लगा के ये सब कन्वर्ट कर लेते हैं। वो पंखी घूमती है और नीचे टरबाइन घूमता है और इलेक्ट्रिसिटी बना लेते हैं। So Tamil Nadu ranks first in this. Which nuclear fuel is, is in abundance in India? तो ये थोरियम है। ये थोरियम जो है ये ज़्यादा, सबसे ज़्यादा पाया जाता है केरल में। Which rock system of India is major area of coal deposit? ये है गोंडवाना सिस्टम, गोंडवाना सिस्टम, ठीक है। गोंडवाना सिस्टम जो है ये, अ, कोल रिजर्व के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। एमपी का कुछ एरिया आ जाता है, छत्तीसगढ़ वगैरह, ये सब एरिया गोंडवाना एरिया में आते हैं। Which are the three leading coal producing states of India? तो इसमें उड़ीसा, छत्तीसगढ़ और झारखंड आपको देखने को मिल रहा है। उड़ीसा, छत्तीसगढ़ और झारखंड, ठीक है, लीडिंग कोल प्रोड्यूसिंग ये स्टेट हैं। सबसे नंबर वन पे है उड़ीसा, देन छत्तीसगढ़, देन आपको झारखंड देखने को मिलेगा। अब हम देखेंगे thermal power station in India. एक तरफ स्टेट है, दूसरा तरफ उस उनके जो नाम है पावर स्टेशन के उनको देखेंगे। तो आंध्र प्रदेश में तीन है, एक है भद्राचलम, एक है मंगुरु और एक है नेल्लोर में, ठीक है। फिर आता है तेलंगाना में। तेलंगाना में रिसेंटली भी ये बना, ये स्टेट है 2014 में बना था, तो यहाँ पे भी है, जैसे कि कोठा गुदेम, रामगुंदेम एंड विजयवाड़ा। असम में है बोंगाई गांव, चंद्रपुर और कामरूप, कामरूप डिस्ट्रिक्ट है। बिहार में है बरौनी और कहलगांव में। वही अगर बात करें छत्तीसगढ़ की तो यहाँ पे थर्मल स्टेशन है, पावर स्टेशन एक ही है, कोरबा। दिल्ली में है बदरपुर एरिया में, इंद्रप्रस्थ में है और राजघाट में है। गुजरात में है अहमदाबाद में, बनास में, धौराम में, इसके अलावा गांधी नगर में, कच्छ में, कांडला में, महुआ में, पोरबंदर में, साबरमती और शाहपुर वगैरह में भी है। अ, सिक्का, उकाई, उत्तरम, वनाकोरी, ये सब जगह पे है। हरियाणा में है फरीदाबाद में, पानीपत में और यमुनानगर में। जम्मू कश्मीर में कालाकोट में है और झारखंड में बोकारो, सतपुड़ा, ठीक है, एंड सुवर्ण रेखा नदी का नाम है, वहाँ पे भी। मध्य प्रदेश में अमरकंटक, सतपुड़ा और सिंगरौली। महाराष्ट्र में बल्ला, बल्लारशाह, भूसावल, चंद्रपुर, चोला, खपड़खेड़ा, कुराडी, नासिक, परास, पार्ले, त्रोम्बे, उज्जैनी और उरान में भी है। मणिपुर में लोकतक, लोकतक एक लेक भी है। पंजाब में भटिंडा, रूपनगर। राजस्थान में अंटा, बांसवाड़ा, कोटा, पालन, सवाई माधोपुर। उड़ीसा में बालामेला एंड तलचर, ठीक है। वही बात करें तमिलनाडु में तो इन्नौर, मेतूर, नेवेली, तुत्तीकोरिन। उत्तर प्रदेश में बहराइच, ठीक है, दोहरी घाट, गोरखपुर, हरदुआगंज, जोहार, कानपुर, माऊ, मुरादाबाद, ओबरा, पंकी, परीक्षा, टुंडला। वेस्ट बंगाल में बीरभूम, दुर्गापुर, बुंदेल, फरक्का, गौरीपुर, कालीघाट, कोलकाता, मुर्शिदाबाद, तीथा, तीतागढ़, ये सब है, ठीक है। यहाँ पे नीचे देखिए the world longest dam is Hirakud dam and this is built on the Mahanadi river in state of Orissa. चलिए टाइप्स ऑफ कोल देखेंगे based on carbon content, coal के टाइप। तो यहाँ पे देखिए पीट कोल है, पीट कोल जो है इन्फेरियर कोल माना जाता है, बहुत अच्छा नहीं है, इन्फेरियर कोल माना जाता है। Format and amount of carbon की बात करें तो कार्बन कंटेंट जो है पीट में ये लेस देन 45% होता है। जितना ज़्यादा कार्बन कंटेंट होगा उतना ही अच्छा होगा, बट यहाँ पे कम है, 45% है। With lots of moisture and impurities इसमें होती है। When burns like wood generating a lot of ash, बहुत ज़्यादा धुआं निकलता है इससे, तो पीट कोई अच्छी क्वालिटी नहीं है। ये कहाँ पाया जाता है? ये एरिया है राजस्थान, लखीमपुर असम का, इसके अलावा तमिलनाडु में भी ये पाया जाता है। फिर आता है लिग्नाइट कोल, ये ब्राउन कोल होता है एंड ये जो है ये भी एक लो ग्रेड कोल ही है, 45 से 55% का कार्बन कंटेंट होता है इसमें। इसमें भी मॉइस्चर ज़्यादा होता है, 35%, that leads to spontaneous combustion, मतलब स्पॉन्टेनियस कंबशन होता है, लगातार नहीं जलता, क्लियर नहीं जलता है ये। तमिलनाडु में पाया जाता है, नेवेली में, असम में लखीमपुर में, वेस्ट बंगाल में दार्जिलिंग में और कश्मीर में करेवा जो रीजन है वहाँ पर पाया जाता है। तो बात करें बिटुमिनस कोल की तो ये ब्लैक कोल है, काले कलर का होता है। इसका कार्बन कंटेंट थोड़ा इन दोनों से ठीक है बट इतना भी अच्छा नहीं है। 55 से 65% इसमें होता है कार्बन और fourteen percent, fifteen percent to forty percent इसका मॉइस्चर है। वाइडली यूज्ड होता है प्रोडक्शन ऑफ, प्रोडक्शन वगैरह में, झारखंड, उड़ीसा, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश वगैरह में सबसे ज़्यादा पाया जाता है। फिर आता है सबसे इंपॉर्टेंट एंथ्रासाइट कोल, ये बेस्ट कोल माना जाता है, ये हार्ड कोल भी है और इसमें कार्बन का कंटेंट देख सकते हैं आप 80 to 95%, oh my god very good. Semi metallic lustrous होता है ये, लस्चर भी थोड़ा सा चमक भी होती है इसमें। जम्मू कश्मीर के रियासी वाले जगह में सबसे ज़्यादा ये पाया जाता है। Which state has the largest coal reserve in India? तो यह झारखंड, झारखंड में लार्जेस्ट कोल रिजर्व है इंडिया का। Namchik Namphuk coal field is located in which state? तो ये अरुणाचल प्रदेश में है। Korba coal field is located in which state? तो ये छत्तीसगढ़ में है। Where is the famous coal field Talcher located? तो ये उड़ीसा में लोकेटेड है, तलचर जो है उड़ीसा में लोकेटेड है। तो Chota Nagpur industrial area has developed as a result of coal discovery here. Where are the coal mines mainly located in Jharkhand? तो ये झरिया में लोकेटेड है। Which state has largest reserve of lignite coal? तो यहाँ पे तमिलनाडु टॉप पे आता है लिग्नाइट के मामले में। अब देखिए इंडिया का मेजर कोल प्रोड्यूसिंग रीजन देख लेते हैं। झारखंड, झरिया, बोकारो, करणपुरा, गिरिडीह वगैरह टॉप पे आता है। वेस्ट बंगाल में रानीगंज, रानीगंज, ठीक है, एंड बरजोरा, और ये ओल्ड, ओल्डेस्ट है, रानीगंज ओल्डेस्ट है, ठीक है। बरजोरा ये पूछता भी है, which is the oldest coalfield producing area, coalfield, तो रानीगंज आंसर होगा। बरजोरा भी यहीं पे है, बीरभूमि भी है, उड़ीसा में है तलचर, संभलपुर और आईबी वैली। वहीं मध्य प्रदेश में है उमरिया और सिंगरौली। सिंगरौली में तो मेरे एक दोस्त के फादर भी काम करते थे, ठीक है। तो उमरिया और सिंगरौली मध्य प्रदेश में। छत्तीसगढ़ का कोरबा रीजन, सुहागपुर कोलफील्ड, सोनहत और सिंधुदुर्ग, सॉरी सिंधु सिंदूरगढ़, मांड, रायगढ़ और विश्रामपुर, ये सब छत्तीसगढ़ के हैं। तेलंगाना में गोदावरी वैली और सिंगरौनी। इसके अलावा महाराष्ट्र में है वर्धा वैली और चंपेती और बंदर, ठीक है, ये सब महाराष्ट्र में है। यहाँ पे देखिए Raniganj was the first coalfield in India, जो मैंने बोल रहा था वही चीज़, where coal mining started during the East India Company in 1774। आप सोच सकते हैं कितना पुराना है ये। नेक्स्ट देखेंगे, ये सब हमने देख लिया था। विश्रामपुर ये छत्तीसगढ़ का है, is famous for mining of which mineral, तो ये कोल के लिए फेमस है। What is the most useful use of coal, तो ये पावर जनरेशन में सबसे ज़्यादा, ये यूजफुल है, पावर जनरेशन इससे ज़्यादा की जाती है। When did the first oil और energy crisis arise in India, तो ये हुआ था 1970 और 80 के बीच में। Discovered petroleum and natural gas reserve देखेंगे तो यहाँ पे ऑयल रीजन देख लीजिए और एरिया देखेंगे। अपर असम बेसिन में जो एरिया है वो 60,000 स्क्वायर किलोमीटर के एरिया यहाँ पे ऑयल के लिए फेमस है। वेस्ट बंगाल बेसिन में भी 60,000 है। वेस्टर्न हिमालयन बेसिन में 1 लाख है और राजस्थान सौराष्ट्र कच्छ बेसिन में 95,000 स्क्वायर किलोमीटर वाला एरिया जो कोल फील्ड का है। North Gujarat basin 1,40,000, Ganga valley basin ये सबसे इंपॉर्टेंट है 3,85,000। वही अगर बात करें कोस्टल तमिलनाडु तो ये आंध्र प्रदेश और केरला बेसिन मिला के 75,000 square kilometre. Andaman and Nicobar coastal basin की बात करते हैं, यहाँ पे छोटा सा एरिया है 2000 का। Khambhat Bombay high offshore region 2000। ये सब मेजर जो है ये है पेट्रोलियम और नेचुरल गैस के। सो कोल मैंने बोल दिया था बीच में, पेट्रोलियम और नेचुरल गैस के ये सब एरिया हैं जहाँ पे रिजर्व्स हैं, ठीक है। पेट्रोलियम प्रोड्यूसिंग रीजन्स की बात करें तो ब्रह्मपुत्रा रीजन जो है नदी के साथ ही, गुजरात कोस्ट है, बाड़मेर है। तो यहाँ पे एक असम में डिगबोई एक जगह है, आपने सुना होगा, वहाँ पे पेट्रोलियम प्रोडक्शन होता है। बाड़मेर में भी होता है, ईस्टर्न ऑफशोर एरिया में भी होता है, ठीक है। आगे बढ़ेंगे, hydrogen vision 2025 is related to क्या है? It it is related to storage of petroleum products. इसका स्टोरेज किया जाएगा। हाइड्रोजन विजन 2025 के हिसाब से स्टोरेज हम क्या करेंगे? पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स का करेंगे। Oil exploration in India is carried out by Oil India Limited. Oil India Limited के द्वारा ये किया जाता है, एक, एक सरकारी कंपनी है, पीएसयू है। From where is the natural gas transported by H W pipeline, तो ये किया जाता है साउदर्न बेसिन से।
Where is most natural gas produced in India? तो ये बॉम्बे हाई, जैसा मैंने बताया था कि पेट्रोलियम भी वहाँ से किया जाता है और नेचुरल गैस भी किया जाता है, तो ये मोस्ट ऑफ द जो नेचुरल गैस है वो बॉम्बे हाई से हम लोग निकालते हैं। केजी बेसिन, जिसे हम कृष्णा गोदावरी बेसिन कहते हैं, has large deposit of which mineral? तो यहाँ पे नेचुरल गैस का जो है ये लार्ज डिपॉजिट है। In which state is Kudankulam nuclear power plant located? तो ये लोकेटेड है तमिलनाडु में, तमिलनाडु में ये लोकेटेड है। Where was the India's first mineral oil well built? Mineral oil well है ये, ठीक है, कुआँ है, तो ये मकूम असम में है। Which is the oldest oil refinery in India? तो दिगबोई, दिगबोई जो है ओल्डेस्ट है, ओल्डेस्ट है, दिगबोई असम में पड़ता है। Which is the twenty fifth nuclear power plant of India? तो ये है रावत भट्टा राजस्थान में पड़ता है, रावत भट्टा राजस्थान में पड़ता है। Which region of India is important for production of tidal energy? ये है गल्फ ऑफ खंबात, ये गुजरात के पास ही एक गल्फ है, gulf of Khambhat, tidal energy के लिए वहाँ पे टाइड्स आते हैं और उसको स्टोर करने का तरीका है, टरबाइन घुमा देते हैं, ठीक है। अ, अब हम इधर आ जाते हैं और देखते हैं कुछ और इंपॉर्टेंट चीज़। India's installed nuclear reactors and state देखेंगे तो कैगा एक न्यूक्लियर रिएक्टर का इस, अ, है और ये गुजरात, अ, सॉरी कर्नाटक में है। कलपक्कम भी न्यूक्लियर रिएक्टर एक इंस्टॉल किया गया वहाँ पे, तमिलनाडु में पड़ता है। रावत भट्टा एज डिस्कस्ड राजस्थान में। कुंडन, अ, कुलन कुलम ये तमिलनाडु में है। काकड़ापाड़ा गुजरात में है। नरोरा बहुत इंपॉर्टेंट उत्तर प्रदेश में है। और तारापुर और या फिर तारापुर ये महाराष्ट्र में है। What is the share of nuclear power in total power produced in India? तो न्यूक्लियर हम लोग कम ही प्रोड्यूस करते हैं, 1.7% only. India's pressurised heavy water reactors देखेंगे, एक है नांगल में, जो कि भाखड़ा नांगल आपने सुना होगा, वही वाला हेवी रिएक्टर है वहाँ पे एक, और ये पंजाब स्टेट में पड़ता है, ये इंस्टॉल किया गया था 1962 में। एक है बड़ोदरा में जो कि गुजरात में पड़ता है और 1980 में इसको इंस्टॉल किया गया था। तूतीकोरिन वाले को जो कि तमिलनाडु में पड़ता है, 1978 में इसको किया गया था। कोटा राजस्थान में पड़ता है, 1985 में यहाँ पे एक हेवी रिएक्टर इंस्टॉल किया गया था। तलचर जो कि उड़ीसा में पड़ता है, 1985 में इसे इंस्टॉल किया गया था। थाल, थाल महाराष्ट्र में पड़ता है, इसे 1987 में किया गया था इंस्टॉल। हजीरा, हजीरा पड़ता है गुजरात में और 1991 में इसे इंस्टॉल किया गया था। मंगूरू तेलंगाना में पड़ता है, 1991 में इसे इंस्टॉल किया गया था। अब हम देखेंगे as per Indian Bureau of Mines there are total 23 oil refinery plants in India. उनको देख लेते हैं एक बार ऑयल रिफाइनरीज को। तो सबसे पुराना डिगबोई आईओसी इसको ऑपरेट करता है, ये असम में है और 1901 में इसको स्टैब्लिश किया गया था। फिर आता है ट्रॉम्बे, ट्रॉम्बे मुंबई में पड़ता है, एचपीसीएल इसको ऑपरेट करता है, एक्सट्रैक्ट करता है, यहाँ पे प्रोडक्शन करता है, महाराष्ट्र में पड़ता है, 1954 में इसको स्टैब्लिश किया गया था।
ट्रॉम्बे बीपीसीएल भी करता है यहाँ पे एक, ये भी महाराष्ट्र में 1955 में इसकी शुरुआत हुई थी। विशाखापत्तनम वाले को एचपीसीएल इस प्लांट से प्रोडक्शन करता है और ये जो है आंध्र प्रदेश में है, 1957 में इसको इंस्टॉल किया गया था। फिर आता है नूनामती, ये गुवाहाटी में आईओसी इसको ऑपरेट करता है, आसाम में पड़ता है ये, 1962 में इसको स्टैब्लिश किया गया था। फिर आता है बरौनी जो कि बिहार का आईओसी इसको ऑपरेट करता है, 1964 में इसको इंस्टॉल किया गया था। कोयाली, कोयाली भी आईओसी का ही है और गुजरात में है, 1965 में इसको इंस्टॉल किया गया था। कोचीन को केआरएल करता है, केरल में पड़ता है, 1966 से इसको इस्टेब्लिश किया गया था। मोनाल, मनाली ये तमिलनाडु में है, मनाली अब सुन के आप हिमाचल प्रदेश मत समझ लेना। सीपीसीएल इसको ऑपरेट करता है, 1969 में इसको इस्टेब्लिश किया गया था। हल्दिया, हल्दिया वेस्ट बंगाल का है, आईओसी इसको ऑपरेट करता है, 1965, 75 में इसको इंस्टॉल किया गया था। फिर आता है बोंगाई गांव, बीआरपीएल इसको ऑपरेट करता है और असम डिस्ट्रिक्ट में पड़ता है, 1979 में इसको स्टैब्लिश किया गया था। चेन्नई को सीपीसीएल करता है, तमिलनाडु में पड़ता है और 1965 में इसको इंस्टैब्लिश किया गया था। इधर आ जाएंगे, नागापत्तिनम, ये सीपीसीएल इसको ऑपरेट करता है, तमिलनाडु में पड़ता है, 1993 में इसको इस्टेब्लिश किया गया था। फिर आता है आपका मथुरा, मथुरा रिफाइनरी है, इसको आईओसीएल ऑपरेट, आईओसीएल ऑपरेट करता है और 1982 में इसको इस्टेब्लिश किया गया था। मैंगलोर को एमआरपीएल इसको ऑपरेट करता है, कर्नाटक में पड़ता है, 1998 में इसको इस्टेब्लिश किया गया था। पानीपत करनाल वाले को आईओसी ऑपरेट करता है और हरियाणा में ये पड़ता है और 1998 में इसको इस्टेब्लिश किया गया था। नुमलीगढ़ एनआरएल इसको करता है ऑपरेट, असम में पड़ता है, 1999 में इस्टेब्लिश किया गया था। जामनगर वाले को करता है आरपीएल, गुजरात में ये पड़ता है, 1999 में इसको इस्टेब्लिश किया गया था। ताती पक्का ओएनजीसी इसको ऑपरेट करता है, आंध्र प्रदेश में पड़ता है, 2001 में इसको इस्टेब्लिश किया गया था। इसके बाद आता है वदिनर, वदिनर को इसार करता है ऑपरेट, गुजरात में पड़ता है, 2006 में इसको इस्टेब्लिश किया गया था। भटिंडा, भटिंडा वाला एचपीसीएल ऑपरेट करता है, पंजाब में पड़ता है, 2008 में इसको इस्टेब्लिश किया गया था। बीना, बीना को बीपीसीएल ऑपरेट करता है, मध्य प्रदेश में पड़ता है, 2009 में इसे इस्टेब्लिश किया गया था। पैरादीप, पैरादीप आईओसी ऑपरेट करता है, उड़ीसा में पड़ता है, 2010 में इसे इस्टेब्लिश किया गया था। फिर इधर देखिए आरपीएल जो है जामनगर वाला और इसार जो है बेद बड़ा बदनगर वाला are private sector, while HPCL जो है बठिंडा का या फिर बीपीसीएल बीना वाला, they belong to joint sector public private partnership PPP model पे ये काम करते हैं। इसके बाद देखिए संकोश, मंगदेचू, चुखा, ताला हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट जो है they have been set up in Bhutan, Bhutan में विथ इंडियाज कोऑपरेशन के साथ इसको किया गया है। क्या क्या है, चार है, देख लीजिए, इसको रट लीजिए। पूछता है संकोश, मंगदेचू, चुखा और ताला हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट भूटान के हैं, लेकिन अगला टॉपिक है हमारा transport and communication, very important. Transport and communication हमारा टॉपिक रहेगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। What is the total length of national highways in India? तो नेशनल हाईवेज का टोटल जो लेंथ है इंडिया में है वो one lakh forty thousand nine hundred ninety five kilometre. ये एनुअल रिपोर्ट ट्वेंटी ट्वेंटी वन और ट्वेंटी ट्वेंटी टू के हिसाब से ये डेटा है। एक लाख चालीस हज़ार नौ सौ पंचानवे किलोमीटर का एनुअल हाई नेशनल हाईवे है हमारे कंट्री में। Which state has the maximum length of national highway? तो महाराष्ट्र में नेशनल हाईवे का लेंथ जो है सबसे ज़्यादा है। Which state of India has the highest gross length of provincial highway? Provincial मतलब स्टेट हाईवे हो गया, तो ये भी महाराष्ट्र में सब सबसे ज़्यादा है, महाराष्ट्र ही इसका सही आंसर है। इंपॉर्टेंट हाईवेज उसके जो है कहाँ से कहाँ तक वो हैं और कितना लेंथ है वो देखेंगे। तो highway number N H one जो है ये दिल्ली से लेकर अमृतसर तक है और ये जो है इसका लेंथ है बारह सौ छब्बीस किलोमीटर। वही एन एच टू जो है वो दिल्ली से कोलकाता को जोड़ता है और ये है चौदह सौ पैंसठ किलोमीटर। वही अगर बात करें एन एच थ्री की तो ये आगरा मुंबई के बीच का ये रोड है, ग्यारह सौ इकसठ किलोमीटर का है। एन एच फोर थाने से चेन्नई के बीच में है, बारह सौ पैंतीस किलोमीटर का है। वही अगर बात करें बहरगांव चेन्नई ईस्टर्न कोस्ट के साथ है, सोलह सौ दस किलोमीटर का इसका लेंथ है। एन एच सिक्स जो है ये धुले से कोलकाता को जोड़ता है और ये है उन्नीस सौ पंचानवे किलोमीटर का। लॉन्गेस्ट एन एच जो है वो श्रीनगर और कन्याकुमारी के बीच में है, लॉन्गेस्ट एन एच है ये एन एच फोर्टी फोर, ये है सैंतीस सौ पैंतालीस किलोमीटर का। फिर आता है N H eight, N H eight जो है वो दिल्ली मुंबई के बीच में चौदह सौ अट्ठाईस किलोमीटर का है। एन एच नाइन जो है वो मुंबई और विजयवाड़ा के बीच में है, ये आठ सौ इकतालीस किलोमीटर का है। एन एच टेन जो है वो दिल्ली फाजिलिका के बीच में है, इंडो पाक बॉर्डर के साथ है, ये चार सौ तीन किलोमीटर का है। एन एच फिफ्टीन पठानकोट समा समख्याली है, इंडो पाक बॉर्डर के साथ पंद्रह सौ छब्बीस किलोमीटर का ये लेंथ है। एन एच सेवेंटीन जो है वो पल पनवेल इंदापल्ली के बीच में है, अलॉन्ग वेस्टर्न कोस्ट बारह सौ उनहत्तर किलोमीटर। एन एच अट्ठाईस जो है बरौनी लखनऊ के बीच में पाँच सौ सत्तर किलोमीटर, एन एच अट्ठाईस है। चलिए अब इधर आते हैं, the golden quadrilateral project is related to development of highway. इसमें क्या है, जित दिल्ली, मुंबई, कोलकाता और चेन्नई को जोड़ेगी ये गोल्डन क्वाड्रिलेटरल। इसके साथ में कई सारे शहर हैं, तो चार बहुत इंपॉर्टेंट जो शहर है इंडिया के वो जुड़ जाएगा इससे। इसको ये हाईवे का ये प्रोजेक्ट है। East west and north south expressway highway, express highway meet each other at which place, तो ये मिलता है झांसी, जो कि मध्य प्रदेश में है। नेक्स्ट आता है प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना P M G S Y aims at connecting villages through paved roads. Villages को पेव्ड रोड से कनेक्ट करेगा। 40% of India's road transport is through which type of roads? तो ये नेशनल हाईवेज के थ्रू है। Which is the longest national highway in India? तो ये N H forty four. In which year was the ministry of road transport and highway formed? तो ये बना था 2009 में, 2009 से पहले ये नहीं था। Which is the longest expressway of India? तो ये है पूर्वांचल एक्सप्रेसवे, अभी बना है ये 340.8 किलोमीटर का है ये। Where, uh, where the headquarter of South Eastern Railway zone located? तो ये है, uh, कोलकाता में। Headquarter of South Eastern A C R, A C R South Eastern Railway zone Kolkata. Hajipur जो हेडक्वार्टर है ये है ईस्ट सेंट्रल रेलवे जोन का ई सी आर, और ये पड़ता है बिहार में, बिहार में। Where is railway staff college located? तो रेलवे स्टाफ कॉलेज लोकेटेड है बड़ोदरा में। Vadodara is the right answer. The line connecting Siliguri Darjeeling railway stations was recognised by UNESCO as a world heritage site in year 1999। Siliguri से दार्जिलिंग के लिए एक रेलवे चलती है, छुप बहुत ही उसका जो है ना मीटर गेज टाइप का है, वो काफ़ी पतला उसका लाइन है और वो मतलब पहाड़ों से कोई गुजरती है, बहुत मज़ा आता है उसमें। कभी जाना तो आप घूमना, बहुत अच्छा है। और इसको वर्ल्ड हेरिटेज साइट का दर्जा दे दिया है यूनेस्को ने 1999 से। Where are diesel rail engine made? तो ये बनता है मड़ुआडीह जो कि वाराणसी में है, मड़ुआडीह जो कि वाराणसी में है। अब हम देखेंगे production units of railways. Railway की प्रोडक्शन यूनिट देख लेते हैं। यहाँ पे देखिए नंबर 1 पे 1950 में बना था चितरंजन लोकोमोटिव वर्क। चितरंजन जो है ये वेस्ट बंगाल में है और यहाँ पे जो है इलेक्ट्रिक लोकोमोटिव का काम होता है। वही बात करें 1952 में तो एक बना था इंटीग्रल कोच फैक्ट्री, ये चेन्नई तमिलनाडु में बना था। यहाँ पे बेसिकली जो कोच बनते हैं, जो डब्बे आप बैठते हैं रेलवे का, वो यहाँ पे बनता है। इसके बाद अगेन एक कोच की फैक्ट्री बनी थी, रेल कोच फैक्ट्री, 1952 में ही कपूरथला पंजाब में, कपूरथला जो पंजाब में पड़ता है और यहाँ पे भी कोच ही बनता है। फिर आता है आपका, अ, डीजल लोकोमोटिव वर्क, ये 1961 में बना था, ये वाराणसी यूपी में पड़ता है और ये डीजल लोकोमोटिव इंजन बनाता है। फिर आता है 1981 में बना था डीजल लोको मॉडर्नाइजेशन वर्क, ये पटियाला पंजाब में है और ये लोकोमोटिव मैन्युफैक्चरिंग एंड रीबिल्डिंग का काम करते हैं लोग। फिर आता है रेल व्हील फैक्ट्री, यहाँ पे रेल के चक्के बनते हैं, 1984 में बना था, बेंगलुरु कर्नाटका में है ये। और ये व्हील और उसके एक्सल वगैरह जो होता है, जो एक्सल क्या होता है, एक तो ये व्हील हो गया, व्हील ऐसे हो गया, और इन दोनों को जोड़ने के लिए जो ये, ये होता है ना, ये इसको एक्सल कहते हैं, ठीक है, तो व्हील और एक्सल यहाँ पे बनता है। फिर आता है 2008 में बना था रेल व्हील प्लांट, ये सारण में है, बिहार में बना था, यहाँ पे भी व्हील बनता है। फिर बिहार में ही मधेपुरा में बहुत ही बड़ा इंजन बना और इंजन बनाने की फैक्ट्री बनी है, इलेक्ट्रिक लोकोमोटिव फैक्ट्री है ये 2015 में बनी है, मधेपुरा बिहार में है और यहाँ पे जो है इलेक्ट्रिक लोकोमोटिव इंजन बनेंगे। फिर आता है आपका, अ, 2019 में डीजल लोकोमोटिव फैक्ट्री बनी, अ, मढ़ौरा बिहार में डीजल लोकोमोटिव इंजन के लिए, ठीक है। तो बिहार में आपको दो तीन देखने को मिल गया, सारण, मधेपुरा, मढ़ौरा, है ना। फिर आता है north south corridor, north south corridor is total of 4000 kilometre, ठीक है, फ्रॉम श्रीनगर जो कि जम्मू में है टू कन्याकुमारी, ये पूरा इस कॉरिडोर को नॉर्थ साउथ कॉरिडोर बोलते हैं, ठीक है। आगे बढ़ेंगे, which two places does Konkan railway connect, तो ये राहा जो है ये कोंकण रेलवे को राहा महाराष्ट्र से लेकर कोंकण रेलवे मैंगलोर कर्नाटक को जोड़ता है। राहा महाराष्ट्र में पड़ता है और मैंगलोर जो है कर्नाटक में पड़ता है, इन दोनों के बीच में कोंकण है। राहा एक तरफ महाराष्ट्र में और वही कोंकण ऐसे आओगे तो इधर, अ, कर्नाटक में पड़ता है, ठीक है। फिर आता है, अ, what type of port is Chennai port, तो चेन्नई पोर्ट कोई, अ, नेचुरल पोर्ट नहीं था, ये बनाया गया था आदमियों के द्वारा, ह्यूमंस के द्वारा, आर्टिफिशियल पोर्ट है ये। Which is the most travelled express train, तो ये है विवेक एक्सप्रेस, ये बासठ सौ तिरालीस, अ, किलोमीटर को कवर करती है। At which place the three crescent shape beaches met meet, तो ये मिलती है कन्याकुमारी में, कन्याकुमारी में थ्री क्रेजेंट शेप्ड बीचेज जो है ये कन्याकुमारी में मीट करती हैं। When was the construction of Jagdishpur Phulpur Haldia natural gas pipeline announce, तो ये अनाउंस हुआ था अगस्त 25 2014 को। Which port is in India handles the maximum overseas cargo, तो ये है दीनदयाल पोर्ट, जो कि जिसे हम कांडला पोर्ट, पुराना नाम इसका कांडला है, अभी इस पोर्ट का नाम बदल के दीनदयाल पोर्ट कर दिया गया है। ये गुजरात में है। एक सौ पाँच दशमलव आठ पाँच मीट्रिक टन का ये जो है लोड, अ, कार्गो का ढोता है, मतलब यहाँ पे आता जाता है। First phase of RoRo waterway project, RoRo waterway project was launch between Ghogha, Ghogha जो है सौराष्ट्र में है और दहेज जो है साउथ गुजरात में है। ये फर्स्ट रोरो वाटरवे प्रोजेक्ट यहाँ पे चलाया गया है। Which is the port city of Andhra Pradesh, Andhra Pradesh की पोर्ट सिटी है Kakinada. Which is the long largest port in India, तो लार्जेस्ट पोर्ट है Mumbai, Mumbai is the largest port in India. Major ports of India देखेंगे, कांडला पोर्ट जिसे, जिसका नाम बदल के दीनदयाल पोर्ट कर दिया गया है। It is a tidal port and also known as Deendayal port. It is natural sheltered harbour located in Gulf of Kutch.
नेक्स्ट आता है Mumbai port. It is a natural harbour and one of the oldest modern port of India. It is largest and most important sea port west western coast of India. ठीक है, फिर आता है जवाहरलाल नेहरू पोर्ट। जवाहरलाल नेहरू पोर्ट जो है ये भी मुंबई में है। It was earlier known as Nhava Sheva, the large largest container port in India, handling 55% of containers cargo, 55% of the container cargo. तो लार्जेस्ट कंटेनर पोर्ट है ये। मरमू गोवा जो कि गोवा में है, located on estuary of river Zuari in Goa, is a leading iron ore exporting port of India. फिर आता है कोचिन पोर्ट, नेचुरल हार्बर है ये, क्वीन ऑफ अरेबियन सीज को बोलते हैं। फिर आता है पैरादीप, उड़ीसा वाला। पैरादीप जो पोर्ट है, it, it was the first major port on east coast commissioned in independent India. It is all weather deep water port with depth of 12 metre. फिर आता है कोलकाता हल्दिया, ओनली रिवरिन पोर्ट है ये, रिवर पे बना हुआ है। ठीक है, कोलकाता हल्दिया वाला जो है ये ओनली रिवरिन पोर्ट है, मतलब रिवर पे भी पोर्ट हो सकता है और है इंडिया में, ये ओनली है। ठीक है, मतलब एक ही है ये। ये आता है इंडिया रेलवे जोन्स देखेंगे तो देखिए इधर टॉप पे से स्टार्ट करते हैं नॉर्दर्न रेलवे, ये न्यू दिल्ली इसका हेडक्वार्टर है। एनसीआर, अ, जो है नॉर्थ सेंट्रल रेलवे प्रयागराज में है, ये, अ, प्रयागराज में है नॉर्थ नॉर्थ सेंट्रल रेलवे। फिर आता है नॉर्थ वेस्ट, अ, वेस्टर्न रेलवे, ये जयपुर में है। वेस्ट सेंट्रल रेलवे ये जबलपुर में है। फिर आपका नॉर्थ ईस्ट फ्रंटियर रेलवे ये गुवाहाटी असम में है, और नॉर्थ ईस्ट रेलवे है गोरखपुर में। ईसीआर मतलब ईस्टर्न सेंट्रल रेलवे हाजीपुर में हेडक्वार्टर है। और वही कोलकाता मेट्रो रेल का जो है, अ, ये गठन हुआ था 2010 में, के एम आर सी जिसको बोलते हैं। फिर आता है ईस्टर्न रेलवे का हेडक्वार्टर कहाँ पे, कोलकाता में है। साउथ ईस्टर्न रेलवे का कहाँ पे है, ये भी कोलकाता में है। भुवनेश्वर में क्या है, ई सी आर का है, ईस्टर, ईस्टर्न कोस्टल रेलवे का है भुवनेश्वर में। बिलासपुर में है साउथ ईस्ट सेंट्रल रेलवे का, और वही सिकंदराबाद हेडक्वार्टर है साउथ सेंट्रल रेलवे का। चेन्नई है साउदर्न रेलवे का हेडक्वार्टर, और साउथ वेस्ट रेलवे हेडक्वा-, का हेडक्वार्टर है हुबली, हुबली में है। फिर आ जाइए इधर वेस्ट, वेस्टर्न रेलवे का हेडक्वार्टर है चर्च गेट मुंबई, और सेंट्रल रेलवे का भी हेडक्वार्टर जो है मुंबई सेंट्रल है। ठीक है, और वही अब ये हमने देख लिया। इधर आते हैं, where is, uh, the national inland shipping institute located, तो ये पटना में है। नेशनल इनलैंड शिपिंग इंस्टीट्यूट कहाँ पे है, पटना में। Where is Guru Ramdas international airport located, तो ये है, अ, अमृतसर में। रामदास साहब गुरु थे एक इंपॉर्टेंट सिखों के, तो ये अमृतसर में है। India's largest ship breaking yard, ship को तोड़ने वाला yard, located at which place in Gujarat, तो ये अलांग में ये पड़ता है। Which port is situated on Gulf of Kutch, तो ये है, अ, दिन, दिनासिल पोर्ट, जिसे हम कांडला पोर्ट भी कहते हैं। नेक्स्ट है among India's port which is an open sea port, तो ओपन सी पोर्ट या फिर मैन मेड सी पोर्ट ये चेन्नई है। Which port is a typical example of Brahma collapse, तो ये है Haldia. Which port is situated on Orissa coast, Paradip. Where is Mormugao port, Mormugao में गोवा है, मर्मुगाओ या फिर गोवा कहते हैं इसको, गोवा में है। How many major ports in India, तो टोटल तेरह है मेजर पोर्ट्स। उसमें मर्मू गोवा, जैन, जवाहरलाल नेहरू, मुंबई वाला, Chennai, Paradip and so on. The objective of the Sagarmala project, एक प्रोजेक्ट है सरकार के द्वारा चलाया गया है, इसका ऑब्जेक्टिव है to connect and develop all ports of the country, to connect and develop all port of the country इसका टारगेट है। फिर हम देखेंगे नेशनल वाटरवेज ऑफ इंडिया, तो इसमें क्या है, एन एन डब्ल्यू वन यानी नेशनल वाटरवे वन जो है ये प्रयागराज को हल्दिया से जोड़ता है, 1620 किलोमीटर का है। प्रयागराज को हल्दिया से जोड़ता है। इंपॉर्टेंट क्या है, ये पूछता है कि नेशनल वाटरवे वन जो है कहाँ से कहाँ के बीच में है, तो ये प्रयागराज से हल्दिया के बीच में है, 1620 किलोमीटर का ये है। और it is one of the most important waterways in India which is navigable by mechanical boats, मतलब कि मैकेनिकल बोट मतलब कि इंजन से चलने वाले boat, up to ordinary boat to, up to Haridwar, ठीक है। नेक्स्ट है डिक्लेरेशन इसका हुआ था बनाने का, सत्ताईस अक्टूबर, मतलब बनाने का क्या है, डिक्लेरेशन हुआ था सत्ताईस अक्टूबर उन्नीस सौ छियासी को। फिर आता है नेशनल वाटरवे टू, ये सादिया धुबरी के बीच में है, आठ सौ इक्यानवे किलोमीटर है और ये ब्रह्मपुत्रा रिवर पे है। It is navigable by steamers, जो स्टीमर्स होते हैं उसके द्वारा टू डिब्रूगढ़, यानी कि वन पॉइंट थ्री, सॉरी तेरह सौ चौरासी kilometre which is shared by India and Bangladesh. फिर आता है नेशनल वाटरवे थ्री, यह है कोट्टापुरम से लेकर कोल्लम के बीच में, छोटा है ये, 205 किलोमीटर का है। It includes 168 kilometre of west coast canal along with Champakaran, Champakara canal 23 kilometre and Udyogam, Udyogamandal यानी कि ऊटी बोलते हैं इसको, कनाल 14 किलोमीटर, ठीक है। 1 फरवरी उन्नीस सौ इक्यानवे को इसको डिक्लेयर किया गया था। नेशनल वाटरवे फोर जो है काकीनाडा पौंडीचेरी के बीच में है, ये उन्नीस सौ पंचानवे किलोमीटर का है। It is a stretch of canal and Kalutara tank stretches along river Godavari and Krishna, ये 24 नवंबर 2008 को अनाउंस किया गया था। फिर आता है नेशनल वाटरवे फाइव, तलचर धमरा के बीच में है, दो हज़ार पाँच सौ पचासी किलोमीटर का है। It is a stretch of river Brahmani Jio Jion Khali Cher Betia, stretch of east coast canal, stretch of Matai river along with Mahanadi delta river system, ये 24 नवंबर 2008 को घोषित किया गया था।
नेशनल वाटरवे सिक्स ये, अ, भंगा लखीमपुर के बीच में है, 121 किलोमीटर का है। Lakhimpur to Bhanga on Barak river है ये, 14 अगस्त 2013 को ये अनाउंस किया गया था। इंटरनेशनल एयरपोर्ट्स देखेंगे, नेताजी सुभाष चंद्र बोस इंटरनेशनल एयरपोर्ट ये कोलकाता में है, और चेन्नई वाले एयरपोर्ट को बोलते हैं चेन्नई इंटरनेशनल एयरपोर्ट। वही केरल वाले इंटर, अ, अ, एयरपोर्ट में केरल में एक है तिरुवनंतपुरम इंटरनेशनल एयरपोर्ट। फिर एक अहमदाबाद में है, उसे सरदार वल्लभ भाई पटेल इंटरनेशनल एयरपोर्ट बोलते हैं। अमृतसर वाले को हमने डिस्कस किया था, गुरु रामदास जी इंटरनेशनल एयरपोर्ट बोलते हैं। और वही अगर गुवाहाटी वाले की बात करें तो लोकप्रिय गोपीनाथ बारदोलोई इंटरनेशनल एयरपोर्ट बोलते हैं। तो मोस्टली आप वहाँ के इंपॉर्टेंट पर्सनालिटी का नाम जानते हैं तो आपको पता चल जाएगा कि कहाँ का ये एयरपोर्ट है। गोवा वाले को डबोलिन बोलते हैं, थोड़ा इंपॉर्टेंट है ये। श्रीनगर वाले का भी Srinagar international airport Srinagar civil enclave बोलते हैं इसको। जयपुर इंटरनेशनल एयरपोर्ट को जयपुर ही, जयपुर में ये पड़ता है तो इसका कोई अलग से नाम नहीं है। कोझिकोड एयरपोर्ट ये कैलीकट में है। वही वीर सावरकर इंटरनेशनल एयरपोर्ट ये बहुत इंपॉर्टेंट है, अंडमान एंड निकोबार आइलैंड वाले को बोलते हैं, पोर्ट ब्लेयर में पड़ता है। पोर्ट ब्लेयर वाला जो एयरपोर्ट है उसे हम बोलते हैं वीर सावरकर इंटरनेशनल एयरपोर्ट। फिर आता है दिल्ली का, तो इसे आईजीआई बोलते हैं, यानी कि इंदिरा गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट। और, अ, मुंबई वाले को बोलते हैं छत्रपति शिवाजी इंटरनेशनल एयरपोर्ट। और हैदराबाद वाले को राजीव गांधी हैदराबाद इंटरनेशनल एयरपोर्ट। बेंगलुरु वाला very important Kempegowda international, uh, airport limited बोलते हैं इसको। कोच्चि में एक प्राइवेट एयरपोर्ट है, उसे कोचीन इंटरनेशनल एयरपोर्ट बोलते हैं। Bharat Ratna Baba Saheb doctor B R Ambedkar international airport Nagpur वाले को बोलते हैं, नागपुर जो कि महाराष्ट्र में पड़ता है। अब इधर आ जाइए, major oil, which port was built to ease pressure of Mumbai port. Mumbai port पे ज़्यादा प्रेशर आने लग गया तो उस प्रेशर को कम करने के लिए जवाहरलाल नेहरू पोर्ट बनाया गया, जिसे हम नहावा सेवा भी बोलते हैं। और ये जो पोर्ट है ये, अ, मैक्सिमम कंटेनर वाला जो है लोड कैरी करता है ये। Which when did Indian postal department started a rapid postal service, ये 1986 से स्टार्ट हुआ। Cochin airport in is India's first airport owned by, uh, public company. Public company private company होना चाहिए एक्चुअली, यहाँ पे पब्लिक गलत लिखा हुआ है। In which year was the telephone service started in India, तो 1882 में स्टार्ट हुआ था। मेजर ऑयल और नेचुरल गैस पाइपलाइंस जो डिफरेंट जगह से डिफरेंट जगह को कनेक्ट करती हैं वो देखेंगे। एक है हजीरा, हजीरा विजयपुर और जगदीशपुर के बीच में है ये 1750। हजीरा जो है गुजरात में पड़ता है, ठीक है, ये 1750 किलोमीटर का है। एक है सलाया, मथुरा पानीपत, ये है 1870 किलोमीटर का। कांडला से भटिंडा एक पाइपलाइन है, ये है 1331 किलोमीटर का। मुंबई से मनमद के बीच में है एक है, यह है 1389। और दुलिया जन बोंगाई गांव और बरौनी के बीच में भी एक पाइपलाइन है, यह 1405 किलोमीटर का। नहर कटिया नून माटी और बरौनी के बीच में है 1167 किलोमीटर का। मुंद्रा से पानीपत के बीच में भी है और यह है 1174। बरौनी और हल्दिया के बीच में है, बरौनी जो कि बिहार में और हल्दिया जो कि, अ, वेस्ट बंगाल में 943 किलोमीटर का है। बरौनी पटना कानपुर ये 743 किलोमीटर। चेन्नई तिरुचि मदुरई ये 683 किलोमीटर। कोच्चि और बेंगलुरु के बीच में है 405 किलोमीटर का। National waterway 1 extend from Prayagraj to Haldia with length of 1620 kilometre. इसके बारे में ज़्यादा पूछा जाता है, ठीक है। अब हम देखेंगे इंडस्ट्री सेक्टर, इंडस्ट्री सेक्टर देखेंगे। इंडस्ट्री में पहला सवाल है which metal are use to make stainless steel. तो इसमें मैग्नीज भी लगता है, इसमें क्रोमियम भी लगता है और इसमें निकेल भी लगता है। मैग्नीज, क्रोमियम और निकेल तीनों मिलता है, मिलता है तो स्टेनलेस स्टील बनता है। अ, Bhilai steel plant located in Durg was established with the cooperation with which country. तो इसमें कोऑपरेशन मिला था रसिया का। भिलाई जो कि छत्तीसगढ़ में पड़ता है, इसके किसके कोऑपरेशन से बना था? रसिया के। Iron and steel industries of India देखेंगे। जमशेदपुर, जमशेदपुर जो है आयरन एंड स्टील इंडस्ट्री है, ये source of receiving iron ore कहाँ से मिलता है इसको? तो ये मिलता है from mines of Gorumahisani in Orissa and Noamundi in West Bengal. तो नेक्स्ट है बर्नपुर। बर्नपुर जो, अ, अ, आयरन एंड स्टील, अ, प्लांट है, यहाँ पे जो, अ, यहाँ पे जो आयरन ओर मिलता है वो छोटा नागपुर के प्लेटू से मिलता है और क्योंझर उड़ीसा से मिलता है। फिर आता है भद्रावती, यहाँ पे आता है आयरन ओर बाबा बूदन हिल से। फिर आता है दुर्गापुर, दुर्गापुर का जो आयरन ओर है वो आता है छोटा नागपुर प्लेटू और उड़ीसा से। राउरकेला जो कि उड़ीसा में ही खुद है, यहाँ पे कोएंजर बोनाई तलचर माइंस ये उड़ीसा का ही है, यहाँ से आता है। भिलाई, भिलाई में आता है दल्ली रंजा, राजहरा से। बोकारो जो कि झारखंड में, यहाँ पे उड़ीसा से आता है, अ, आयरन ओर। और वही अगर बात करें विशाखापत्तनम की जो कि आंध्रा में है, ये बैलाडीला से यहाँ पे आता है आयरन ओर। पैरादीप में आता है उड़ीसा से, जो कि उड़ीसा का ही ये, ये, अ, पैरादीप उड़ीसा में ही पड़ता है और उड़ीसा के कोएंजर बोनाई रीजन से यहाँ पे आयरन ओर आता है। Which industry earns the most foreign exchange for India? तो ये है Iron and steel, iron and steel ये मोस्ट फॉरेन एक्सचेंज इंडिया के लिए अर्न करता है। For what is Korba famous in Chhattisgarh? तो कोरबा जो है ये फेमस है एल्यूमिनियम इंडस्ट्री के लिए। Rourkela steel plant were established in India with the cooperation of Russia, very important. Rourkela Orissa में ही पड़ता है। एंड भिलाई, ये भिलाई में पड़, and with the support of Britain, Bhilai जो है ब्रिटेन के सपोर्ट से, एंड जर्मनी इन दुर्गापुर। फिर से बोलता हूँ, Rourkela steel plants were established in India with the cooperation of Russia in Bhilai and with the support of Britain and Germany in Durgapur. Next आता है which is the oldest industry of India? ये है कॉटन टेक्सटाइल इंडस्ट्री, बहुत पुरानी है। For which industry is Chunar famous? Chunar जो फेमस है ये सीमेंट के लिए फेमस है और चुनार बहुत ज़्यादा मिलता है यूपी में, यूपी में। Which is the main ingredient of cement mineral? तो ये limestone, limestone. Which city of Madhya Pradesh is famous for pesticide industry? ये है भोपाल, भोपाल फेमस है पेस्टिसाइड इंडस्ट्री के लिए। Where is rubber industry located in India? ये लोकेटेड है पणजी, पणजी गोवा में, ठीक है। Where is TISCO plant located? TISCO जो है टाटा का ही है, टाटा का स्टील प्लांट है ये, ये जमशेदपुर में झारखंड में ये पड़ता है। Major aluminium, major aluminium producing companies देखेंगे, बाल्को, बाल्को है एल्यूमिनियम कंपनी। कोऑपरेटिंग कंट्री यहाँ पे कोऑपरेट करती है यूएसएसआर, जो कि अब नहीं है तो रसिया। फिर मेजर सेंटर्स इसका कोरबा छत्तीसगढ़ में और रतनगिरी महाराष्ट्र में। नालको नेशनल एल्यूमिनियम कंपनी है ये, और ये जो है फ्रांस के कोऑपरेटिंग कोऑपरेशन से चलती है। और दमनजोड़ी उड़ीसा में इसका मेजर सेंटर है, अंगुल उड़ीसा में भी इसका मेजर सेंटर है। हिंडाल्को भी एक बहुत बड़ी एल्यूमिनियम की कंपनी है, ये यूएसए के सपोर्ट से चलती है। रेणुकूट उत्तर प्रदेश में इसका मेजर सेंटर है। इंडाल्को, इंडाल्को जो है ये चलती है कनाडा के हेल्प से, और जेके नगर जो है वेस्ट बंगाल में यहाँ पे इसका मेजर सेंटर है। मरी झारखंड वाला भी मेजर सेंटर है और अलुवा केरला वाला भी इसका मेजर सेंटर है। माल्को इटली के सपोर्ट से चलता है। चेन्नई, मेत्तूर, सेलम ये सब तमिलनाडु में पड़ते हैं। ये इस यहाँ, यहाँ पे इसका मेजर सेंटर है। वही वेदांता स्टील की बहुत बड़ी और अल्यूमिनियम की भी कंपनी जर्मनी के जर्मनी के सपोर्ट से चलती है। झरसुगुड़ा में इसका मेजर सेंटर है। Where was India's first fertilizer plant establish? तो ये सिंदरी झारखंड में स्टैब्लिश्ड हुआ था। First jute factory, first jute factory in India was established in the year 1855 in the city of Rishra, Rishra near Kolkata. ठीक है, first jute factory in India was established in the year 1855 in the city of Rishra near Kolkata. First paper mill was set up at Serampore, Serampore जो कि बंगाल में पड़ता है, इन 1812।
Where is India's largest fertilizer factories in the cooperative sector? तो ये है फुलपुर, उत्तर प्रदेश में। Where was the first cotton textile factory established in the year 1818? तो ये हुआ था फोर्ट ग्लाउस्टर नियर कोलकाता में। फिर आता है which industry is the largest consumer of water in India? ये है paper industry. Where is the largest centre of production of petrochemical located? तो ये है largest centre of production of petrochemical, ये है जामनगर गुजरात में। अब हम देखेंगे कुछ प्री इंडिपेंडेंस आयरन इंडस्ट्रीज। तो इसमें नंबर वन पे आता है कुल्टी। कुल्टी जो है ये वेस्ट बंगाल में है, 1874 में ये स्टैब्लिश हुआ था। सकची, सकची झारखंड में है, ये 1907 में स्टैब्लिश हुआ था। हीरापुर वेस्ट बंगाल में है, 1908 में स्टैब्लिश हुआ था। भद्रावती कर्नाटक में है, ये 1823 में स्टैब्लिश हुआ था। वही बर्नपुर वाला है वेस्ट बंगाल में जो 1937 में स्टैब्लिश हुआ था। International Jute Organisation was established in the year 1984। Headquarter है इसका ढाका में, जो कि बांग्लादेश में पड़ता है। ढाका बांग्लादेश की राजधानी है। Indian Institute for Cotton Industry देखेंगे, इंस्टीट्यूट का नाम है, दूसरी तरफ एस्टेब्लिशमेंट ईयर है। कॉटेज इंडस्ट्री, इसको 1948 में स्टैब्लिश किया गया था। सेंट्रल सिल्क बोर्ड ये 1949 में स्टैब्लिश हुआ। ऑल इंडिया हैंडलूम बोर्ड ये 1950 में स्टैब्लिश हुआ। ऑल इंडिया हैंडीक्राफ्ट बोर्ड ये 1953 में हुआ। All India Khadi and Gram Udyog board ये 1954 में हुआ। स्मॉल इंडस्ट्री बोर्ड 1954 में ही हुआ। इसके अलावा Small Industry Developmental Bank of India 1990 में हुआ। Regional Rural Bank Development Bank इसका गठन 1975 में हुआ, rrb जिसे बोलते हैं। What is approximate ratio of iron ore, coking coal and limestone in the iron steel industry? तो इसमें होता है आयरन ओर का 4, अ, भाग और कोकिंग कोल का होता है 2 भाग और आयरन स्टील, अ, लाइमस्टोन का होता है 1 भाग पार्ट। तो ये रेशियो है 4 टू 1 का। The first industrial policy was announced by Shyama Prasad Mukherjee in April 1948। ये इंपॉर्टेंट फैक्ट है। फर्स्ट इंडस्ट्रियल पॉलिसी कब अनाउंस किया गया था, किसके द्वारा किया गया था? तो एक तो ये 1948 में अप्रैल में हुआ था और श्यामा प्रसाद मुखर्जी के द्वारा किया गया था। Where was the country's first cement factory established in year 1904? तो ये चेन्नई में हुआ था। फर्स्ट सीमेंट फैक्ट्री 1904 में चेन्नई में बना था। Which city is known as the capital of electronics industry? तो ये है Bangalore. Capital of electronic industry है Bangalore. Where was the first super phosphate fertilizer factory establish? तो ये रानीपेट तमिलनाडु में ये स्टैब्लिश हुआ था। फिर आता है पीतमपुर मध्य प्रदेश वाला is famous for which industry? तो ये ऑटोमोबाइल के लिए फेमस है, ऑटोमोबाइल के लिए। अब हम देखेंगे महारत्न कंपनियां जो टोटल आज के डेट में 11 है। नंबर 1 पे है भारत हेवी इलेक्ट्रिकल लिमिटेड। इसका एस्टेब्लिशमेंट हुआ था 1964 में और इसका हेडक्वार्टर है नई दिल्ली में। फिर से बताता हूँ, भेल इसे बोलते हैं शॉर्ट में। 1964 में एस्टेब्लिश हुआ था।
हेडक्वार्टर है नई दिल्ली। यह है कोल इंडिया लिमिटेड, इसका गठन हुआ था 1975 में और न्यू दिल्ली में ही इसका हेडक्वार्टर है। ज़्यादा के आप न्यू दिल्ली ही देखोगे। GAIL, gas authority of India limited बोलते हैं, ये उन्नीस सौ चौरासी में गठन हुआ था, न्यू दिल्ली में हेडक्वार्टर है। आईओसीएल बोलते हैं इसको, इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन लिमिटेड, उन्नीस सौ तिहत्तर में गठन, न्यू दिल्ली में headquarter. NTPC, national thermal power corporation limited बोलते हैं, 1975 में गठन, न्यू दिल्ली में headquarter. ONGC, oil and natural gas corporation limited, 1956 में गठन, देहरादून में headquarter. SAIL, steel authority of India limited, 1973 में गठन, न्यू दिल्ली में हेडक्वार्टर। फिर आता है BPCL, Bharat petroleum corporation limited, 1964 में गठन, मुंबई में headquarter. Hindustan petroleum corporation limited 1974 में गठन, मुंबई में headquarter. Power grid corporation of India limited उन्नीस सौ नवासी में गठन, गुरुग्राम में headquarter. Power finance corporation limited, इसका 1986 में गठन, न्यू दिल्ली में हेडक्वार्टर। चलिए अब हम देखते हैं कुछ और इंडस्ट्रीज, जैसे cotton textile industry Maharashtra, Gujarat और बंगाल में फेमस है। सिल्क टेक्सटाइल फेमस है जम्मू कश्मीर में, पंजाब में और तमिलनाडु में। वही वूलन टेक्सटाइल ज़्यादा फेमस है कर्नाटक में, पंजाब में और जम्मू कश्मीर में। आर्टिफिशियल क्लॉथ्स कहाँ कहाँ बनते हैं? मुंबई, दिल्ली और कोलकाता में। जूट टेक्सटाइल चूँकि वेस्ट बंगाल में और बिहार में ज़्यादा होता है, और एक स्टेट जोड़ दो इसमें आंध्र प्रदेश। शुगर टेक्सटाइल उत्तर प्रदेश, बिहार और महाराष्ट्र, ऑब्वियसली इधर ही तो होता है शुगर, गन्ना। सीमेंट टेक्सटाइल ये है दिल्ली, मुंबई और कोलकाता में। फिर आता है ग्लास वर्क, ये फेमस जगह कहाँ का, कौन कौन का स्टेट है? वेस्ट बंगाल, झारखंड और Maharashtra. Which city is in Punjab is famous for hosiery industry? Hosiery industry के लिए फेमस है लुधियाना, जैसे कंबल ये सब चीज़ें होती है ना, होजरी इंडस्ट्री में आता है। आप होजरी के पैंट भी देखे होंगे। नेक्स्ट है जलंधर, जो कि पंजाब में है। It is famous for sport good industry, sports good industry के लिए फेमस है। Which city is called Manchester of South India? तो कोयम्बतूर जो है मैनचेस्टर ऑफ साउथ, इंडिया बोलते हैं इसको। For the manufacture of paper which raw material is used in the largest quantity? ये है बम्बू। पेपर के लिए बम्बू बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अब हम देखेंगे नवरत्न कंपनियां। महारत्न हमने देखा था 11, नवरत्न है 13 कंपनियां। इनको देख लेते हैं। पहला है भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड, ये उन्नीस सौ चौवन में स्टैब्लिश हुआ था। कंटेनर कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया उन्नीस सौ अट्ठासी में हुआ था। इंजीनियर्स इंडिया लिमिटेड, इसका गठन 1965 में हुआ था। हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड, इसका 1940 में हुआ था। महानगर M T N L, Mahanagar telephone Nigam limited, इसका गठन 1986 में हुआ था। नेशनल एल्युमिनियम कंपनी लिमिटेड, इसका गठन 1981 में हुआ था। National buildings construction corporation limited, इसका गठन 1960 में हुआ था। National mineral development corporation, uh, corporation उन्नीस सौ अंठावन में हुआ था। नेवेली लिग्नाइट कॉर्पोरेशन लिमिटेड 1956 में हुआ था। ऑयल इंडिया लिमिटेड उन्नीस सौ उनसठ में। राष्ट्रीय इस्पात निगम लिमिटेड 1982 में। रूरल इलेक्ट्रिफिकेशन कॉर्पोरेशन लिमिटेड 1969 में। Shipping corporation of India limited ये 1961 में। फिर आता है in the year 1947 first mill of newspaper, first mill of newspaper was established in Nepanagar. Nepanagar जो है फेमस है, मध्य प्रदेश में है ये। ये फर्स्ट मिल न्यूज़ प्रिंट का यहाँ पे लगाया गया था 1947 में, और ये क्वेश्चन 67 bpsc में आया भी था, ठीक है। तो ncert से बहुत सवाल बनते हैं, आपको अच्छे से इसको पढ़ना है। अब हम देखेंगे population and urbanisation. Population and urbanisation देखेंगे। Census, census belongs to which list of eighth schedule of Indian constitution? ये है यूनियन लिस्ट। हमेशा याद रखना सेंसस जो है यूनियन लिस्ट का पार्ट है और इसीलिए सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा इसको कंडक्ट कराया जाता है। According to census 2011 what is the total population of India? तो ये था 121 करोड़, ठीक है। How many census have been conducted in India post independence? तो 7 सेंसस हो चुके हैं पोस्ट इंडिपेंडेंस। इंडिपेंडेंस से पहले ही चल रहा है अभी तक, वैसे सब मिला दिया जाए तो 15 हो चुका है, लेकिन पोस्ट इंडिपेंडेंस 7 हुआ है। What is the percentage of India in total population of world? तो ये है वर्ल्ड का 17.5%, जबकि लैंड हमारे पास 2 पॉइंट कुछ परसेंट है, ठीक है। The first census in India took place in the year 1872 during Lord Mayo, very important, Lord Mayo के टेन्योर में हुआ था। And the fifteenth census of India was completed in 2011. According to census 2011 what is the total population density of India? तो ये था 382 पर स्क्वायर किलोमीटर, मतलब एक स्क्वायर किलोमीटर के एरिया में 382 लोग रहते हैं। As per census 2011 which state has the highest population density? वो है बिहार, 1106, अ, पर्सन रहते हैं पर स्क्वायर किलोमीटर में यहाँ पे। According to the census of 2011 which state is lowest population density? तो अरुणाचल प्रदेश में सबसे कम पॉपुलेशन डेंसिटी है, यहाँ पे एक स्क्वायर किलोमीटर में मात्र 17 लोग रहते हैं। According to census 2011 what is decadal growth rate of India? Decadal मतलब 10 साल का, 10 साल में कितना ग्रोथ हुआ है, तो वो हुआ है 17.64%। According to census 2011 which what is total population of males in India? तो वो है 62.32 करोड़। वही फीमेल की बात करें तो वुमेन्स इन इंडिया वो है 58.75%। According to census 2011 most populous state is Uttar Pradesh, कोई डाउट ही नहीं है। 19.98 करोड़ आबादी है, पूरा पाकिस्तान तो यहीं पे बस ज़्यादा, उतनी आबादी तो यहीं पे बस सकती है, इतनी ही आबादी पाकिस्तान की है, followed by Maharashtra and Bihar.
According to census 2011 which is the state with minimum population? Sikkim में मात्र छः दशमलव एक जीरो लाख लोग रहते हैं, ठीक है, बहुत कम लोग रहते हैं। अकॉर्डिंग टू सेंसस, छोटा सा स्टेट भी है, according to census 2011 which is the most populous union territory, वो है दिल्ली। दिल्ली में 1.6 करोड़ की आबादी है। What is the descending order of three most urbanised state in India? तो सबसे ज़्यादा अर्बनाइज्ड है गोवा, फिर है मिजोरम, फिर है तमिलनाडु। मतलब गोवा की आधे से ज़्यादा आबादी, 60% की आबादी, 62.1 प्रिसाइजली अर्बन है। मिजोरम में ये 52% है, तमिलनाडु में 48.4% है। Which state of India has highest urban population density? तो ये है तमिलनाडु। What is male literacy rate in India? ये है 84.7%। वही फीमेल की बात करें, फीमेल से पहले ये देख लेते हैं, who was the census commissioner of census 2011? तो आंसर होगा C Chandramouli. Which district of Chhattisgarh has the highest percentage of tribal population? ये डिस्ट्रिक्ट है दांतेवाड़ा, दंतेवाड़ा बोलते हैं डिस्ट्रिक्ट। यहाँ पे आ, थोड़ा सा माओवादी वाला एक्टिविटी भी होता रहता है, ठीक है। इन द ईयर 19 नक्सलिज्म यहाँ पे काफ़ी होता रहता है। In the year 1911 1921 the birth rate of growth was negative, यानी कि बर्थ रेट नेगेटिव था, ये अच्छी बात है, zero point, minus zero point three one, and hence this year is called great divide year. यहाँ पे डिकेडल ग्रोथ जो था ये कम था, गिरी थी यहाँ पे आबादी। According to census 2011 which is the least populous union territory? ये था लक्षद्वीप। यहाँ पे मात्र चौंसठ हज़ार चार सौ सत्तर लोग रहते हैं। What is the total literacy rate of India? ये है 77.7% total literacy rate. What is female literacy rate in India? तो ये है 70.3%। Which is the most literate state? तो ये केरल, 94% आबादी यहाँ पे लिटरेट है, यानी पढ़ी लिखी है। Which state has the highest male literacy rate? तो ये है केरल का, मेल में 96.11%। Which state has the highest female literacy? ये भी केरल का ही है, 92.1%। Which state has lowest literacy rate? ये बिहार का है, 61.8% के साथ। According to 2011 census Meghalaya in India has the lowest difference between male and female education. मतलब मेल ज़्यादा एजुकेटेड है, फीमेल बहुत कम एजुकेटेड है यहाँ पे। Which state has lowest male literacy rate? तो इसमें बिहार ही है, यह है 71.20%। और lowest female rate literacy rate भी बिहार का ही है, यह है 51.50%। और वही बात करें which is the most literate union territory, तो वो है लक्षद्वीप, 91.85% यहाँ पे आबादी साइन कर सकती है, हस्ताक्षर कर सकती है। मैं ये नहीं कहूँगा पढ़ी लिखी है, बिकॉज हमारे यहाँ लिटरेट कैसे निकालते, कोई बंदा साइन कर सकता है वो लिटरेट है। What is the total sex ratio in India? ये है 983 फीमेल पर थाउजेंड मेल पे। Which state has highest sex ratio? ये है केरल का, केरल का सेक्स रेशियो है 1084। Which is the state with minimum sex ratio? ये है हरियाणा, 878, अ, यहाँ पे फीमेल की आबादी है पर थाउजेंड मेल पे। As per census 2011, the sex ratio of children aged 0 to 6 years in India is 919 per thousand person. If, as per census 2011 of in, uh, India, the percentage of infant population in, in Kerala is the lowest, is the lowest in rural areas. चलिए अब देखेंगे पॉपुलेशन स्ट्रक्चर। तो चलिए <clears throat> पॉपुलेशन स्ट्रक्चर में इंपॉर्टेंट फैक्ट्स देखते हैं। तो ये तो पूरा सब एक फैक्ट एंड, अ, डाटा है, आपको एक नज़र रख लेनी है। इसमें इम्पोर्टेंट क्या क्या है? इम्पोर्टेंट तो ये है, सबसे पहले हमारी आबादी कितनी है। आबादी सबसे पहले हमारी 121 करोड़ है एंड हमारा जो, अ, डिकेडल ग्रोथ है 10 साल का वो 17.64% है और हमारा एवरेज जो पॉपुलेशन डेंसिटी है भारत का वो तीन सौ बयासी स्क्वायर, अ, पर्सन पर स्क्वायर किलोमीटर है और हमारा सेक्स रेशियो 943 है। लिटरेसी रेट है 73.04%। ठीक है, Uttar Pradesh has highest population while Sikkim has lowest population. तो ये आपको थोड़ा सा याद रखना है। इसमें भी कुछ और इम्पोर्टेंट फैक्ट हो सकता है, जैसे कि पॉपुलेशन डेंसिटी सबसे ज़्यादा कहाँ है, तो वो है बिहार में। बिहार में सबसे ज़्यादा है 1106 किलोमीटर। सबसे कम हमने देखा भी था 17 था, कहाँ का, अरुणाचल प्रदेश का। डिकेडल ग्रोथ सबसे ज़्यादा कहाँ पे है, तो देख लेते हैं एक बार। सबसे ज़्यादा डिकेडल ग्रोथ स्टेट में देखा जाए तो स्टेट में आएगा आपको मेघालय। मेघालय का 27.95 है। इसके नीचे ये सब यूटी छोड़ दिया जाए तो। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट था इसमें, बाकी तो आप ए, ये एक नज़र देख लेना इसको, इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, बाकी सब डाटा नहीं याद हो सकता। चलिए अब हम देखेंगे schedule caste and schedule tribes. पहला है which ethnic group is found in north eastern and Himalayan region of India, ये है मंग-, मंगोलाइट। नॉर्थ ईस्टर्न और हिमालयन रीजन ऑफ इंडिया में मंगोलाइट्स पाए जाते हैं। Santhal tribe of India is related to which species, तो इनकी स्पेसी है proto Australoid. Which state has largest population of Bhil tribe, तो ये है गुजरात। वैसे भी भील जो है इंडिया का लार्जेस्ट पॉपुलेशन ट्राइब है और ये सबसे ज़्यादा गुजरात में पाया जाता है। नेक्स्ट है what is the place of residence of Tharu tribe, ये है Uttarakhand. Tharu tribe consider Diwali as festival of mourning, ये नहीं मनाते हैं, शोक का त्यौहार ये मानते हैं। Which is the main tribe found in Dhauladhar range of Himalaya, तो ये है गड्डी। ये जो हिमाचल प्रदेश वाला, अ, रीजन है ना, उसमें गड्डी पाए जाते हैं। मेजर ट्राइब्स ऑफ इंडिया देखेंगे, एक तरफ है स्टेट, दूसरी तरफ है ट्राइब्स। तो अरुणाचल प्रदेश में पाए जाते हैं अपतान, अ, अपतानिस, दाफला, मिसमिस, मिसमी ट्राइब और सिंगफोस, अबोर और आका। आंध्र प्रदेश में पाए जाते हैं चेंचुस, येरुकुला, भगाता, लंबादा, यनाड़ी और कोंडा। असम में पाए जाते हैं Chakma tribe, Dinasa tribe, Hajong tribe, Gangte tribe और लालुंग ट्राइब। बिहार में पाए जाते हैं Asur tribe, Baiga tribe, Birhor tribe, Birjia tribe, Bedia tribe और बंजारा। छत्तीसगढ़ में पाए जाते हैं अगरिया, कोडाकू, धरवार, धनवाड़, कमर और कर-, खरिया। वही जो गोवा की बात करें तो यहाँ पे धोदिया और बरली। वही गुजरात की बात करें तो भील, बंजारा, पातेलिया, बरदा, बरली, खरी, धोदिया, ककना, कोकना, चरण और कोली पाए जाते हैं। वहीं हिमाचल प्रदेश की बात करें तो गड्डीज, गुज्जर्स, पंगवाला, स्वांगला, किन्नौर और जाद पाए जाते हैं। जम्मू कश्मीर की बात करें तो बकरवाल, गुज्जर, मोन, बल-, बाल्टी, गड्डी, सिप्पी और चंगपा पाए जाते हैं। झारखंड की बात करें तो संथाल पाए जाते हैं, मुंडा पाए जाते हैं, हो ट्राइब्स हैं यहाँ पे, बिरहोर्स हैं, ओरांव भी है, खरिया भी है, असुर भी है, माल पहाड़िया भी है। कर्नाटक में, कर्नाटक में पाए जाते हैं बरदा, करो, कोरागा, पतेलिया, येरावा, सिद्दी, चेंचू, चेंचू के अलावा मलासार, मलेरू, टोडा और रथवा। केरल में कौन-कौन से ट्राइब पाए जाते हैं? मोपलिस, अदियान, कुरुम्बास, नयर, अरंदन, एरावलन और कुरुम्बास। वही अगर मध्य प्रदेश की बात करें तो यहाँ पे बैगास पाए जाते हैं, भिल्स भी पाए जाते हैं, भारिया भी पाए जाते हैं, कोल भी पाए जाते हैं, मुरियास भी पाए जाते हैं, अगरिया, कोरकू और गोंड पाए जाते हैं। महाराष्ट्र में की बात करें तो मादिया, कतकारी, कोली, उरांव, वारली, बवाचा, भुंजिया, धोदिया, धो-, थोटी, ये सब पाए जाते हैं। अब हम देख लेते हैं मणिपुर में। मणिपुर में पाए जाते हैं कौन कौन से? अंगामी, मरम, मिसिंग, फक्के, कुक्की, मैतेई, ये सब पाए जाते हैं मणिपुर में। ये सब ट्राइब्स हैं। मेघालय में पाए जाते हैं चकमा, गारो, खस्सी, जयंती, ये तीनों पहाड़ियों के नाम पे है। मिकिर, हजोंग और लखेर। वही मिजोरम में मिजो, चकमा, गारो, कुकी, हजोंग। नागालैंड पाए जाते हैं अंगामी, नागा, लोथा, नागा ट्राइब बहुत डेंजर होता है। मिकिर, कोन्याक, गारो, कचारी और सीमा। उड़ीसा में पाए जाते हैं बगाता, कोंढा, भूमिज, बंडो, गोंडिया, कोल, करुआ और कोया ट्राइब पाए जाते हैं। इसके अलावा राजस्थान की बात करें तो यहाँ पे पाए जाते हैं भील्स, मीनाज, बंजाराज, सहारियाज, धमारिया। सिक्किम में पाए जाते हैं भोटियाज, लेपचास और शेरपास। तमिलनाडु में पाए जाते हैं अदियान, टोडा, अदियान, टोडा, एरावलुम, इरुलर, कोटास, पानियान। तेलंगाना में पाए जाते हैं चेंचुस, कोयाज, येरुकाला और प्रधून। त्रिपुरा में पाए जाते हैं इंसाई, भील, भूटिया, रियांग, जमंतिया, चकमा, हलाम, माग। उत्तराखंड में पाए जाते हैं थारूस, जौनसारीस, बुक्सास, भूटिया, बोन, अ, बोन राजीस। वेस्ट बंगाल में पाए जाते हैं संथाल, ओराम, मुंडा, भूमिज, कोरा, भूटिया और बेदिया। अंडमान और निकोबार में पाए जाते हैं ओरांस, सेंटिनल, सेंटिनलीज, ओंगेस और Shompen. Little Andaman island, island में पाए जाते हैं जो-, जरावाज। दमन एंड दीव में पाए जाते हैं दुबला, धोबिया, बरली और सिद्दी। दादर एंड नागर हवेली में पाए जाते हैं ढोडिया, दुबला, कठोड़ी, कोकुआ, कोली, ढोर और नायकडा। यहाँ से देख लीजिए, the Shompen, Sentinelese, Onge, Jarawa tribes found on the Andaman and Nicobar islands are on the verge of extinction. ठीक है, ये सब खत्म होने वाले हैं। और सेंटिनलीज की तो एक कहानी भी आई थी जो जिन्होंने मार दिया था, एक बंदा गया था वहाँ पे, उसको भाले से फेंक के मार दिया था। नेक्स्ट है which region of India is mainly resided by Santhals. तो ये ईस्टर्न इंडिया जो है, रा-, भागलपुर और राजमहल के बीच की पहाड़ी के बीच में ये रहते हैं। इसे संथाल परगना के तौर पे बांटा गया है। Which tribe does Ritu Parwaj, they are Bhutia tribes. Gaddi tribe is a native of Himachal Pradesh. Gaddi tribe मैंने बताया भी था, ये मतलब पहाड़ों में रहते हैं। In which state is the, पहाड़ों में मतलब कि पहाड़ के नीचे नहीं, मतलब पहाड़ी एरिया में रहते हैं। In which state is the Sahariya tribe mainly found, तो ये राजस्थान और मध्य प्रदेश में पाए जाते हैं। फिर आएगा at the time of, at the time of the census 1901, who was the first to present the description of species in Indian population? इनका नाम है Herbert Rid-, Ridgely. In which tribal community are marriage practices called levirate prevalent? तो लेविरेट जो मैरिज प्रैक्टिस है ये हो ट्राइब में फेमस है। Which is the oldest tribe of India? ये है जरावा ट्राइब, ओल्डेस्ट ट्राइब पूछा जा सकता है आपसे। Which is largest scheduled tribe of Uttarakhand? इनका नाम है जौनसरी, जौनसरी।
Where does Toda tribe live in? ये रहते हैं ऑन नीलगिरी तमिलनाडु हिल्स में। नीलगिरी हिल तमिलनाडु में पड़ता है। Top five scheduled tribes states देखेंगे तो सबसे ऊपर आता है मध्य प्रदेश। यहाँ पे ट्राइबल आबादी है एक करोड़ तिरपन लाख सोलह हज़ार सात सौ चौरासी। फिर सेकंड पे आता है उड़ीसा, पंचानवे हज़ार नौ सौ, सॉरी, पंचानवे लाख नब्बे हज़ार सात सौ छप्पन। गुजरात में है eighty nine lakhs seventeen thousand one hundred seventy four. Maharashtra में ये नंबर है, अच्छा दूसरे नंबर पे महाराष्ट्र ही है। महाराष्ट्र में ये नंबर है one lakh, one crore fifty one lakh two hundred three, thirteen. वही राजस्थान में देखा जाए तो ninety two lakh thirty eight thousand five hundred thirty four है। सबसे ऊपर कौन आया? मध्य प्रदेश, फिर आया महाराष्ट्र, फिर आया उड़ीसा, फिर आया राजस्थान और लास्ट में आया गुजरात। चलिए अब देखेंगे population of largest and smallest tribe. तो सबसे ज़्यादा जो लार्जेस्ट ट्राइब है वो भील है। इनकी पॉपुलेशन जो है 1.26 करोड़ है, लार्जेस्ट ट्राइब है ये। फिर आता है गोंड, 1.08 करोड़ है, सेकेंड लार्जेस्ट ट्राइब है। संथाल अंठावन लाख इनकी आबादी है, थर्ड लार्जेस्ट ट्राइब है। मीना 38 लाख है, नायकदा 33 लाख है, ओरांव 31 लाख और सुगाली 20 लाख इनकी आबादी है। सबसे ज़्यादा भील की है। The word Dalit was used for the first time by Jyotiba Phule for scheduled caste and it was popularized politically by Doctor B R Ambedkar साहब। Gandhi ji used the word Harijan for scheduled caste. Gandhi ji ने हरिजन यूज किया था शेड्यूल कास्ट के लिए, लेकिन दलित वर्ड है ज्योतिबा फूले का और इसे पॉपुलराइज किया था अंबेडकर साहब ने। The word schedule caste was first use by Simon Commission in 1927। ये भी एक इम्पॉर्टेंट फैक्ट है। पार्टिकुलरली वल्नरेबल ट्राइबल ग्रुप, जिसे हम पीवीटीजी बोलते हैं, ये क्या होते हैं? ये टोटल 75 है, मतलब कि ट्राइबल में पार्टिकुलरली, पार्टिकुलरली वल्नरेबल है जिनकी आबादी बहुत कम है। तो तमिलनाडु में है कोटा, टोडा और इरुलर, सिक्किम में है लेप्चा और छत्तीसगढ़ में है कवार्धा, उत्तराखंड में है बुक्सा और राजी, अंडमान एंड निकोबार में ओंग, जरावा और सोमपेन। फिर आता है टाइप्स ऑफ मैरिजेस, किस तरीके की मैरिज करते हैं ट्राइबल्स। परिवीक्षा विवाह होता है कुकी ट्राइब के बीच में, हरण विवाह होता है गोंड ट्राइब के बीच में, परीक्षण विवाह होता है भील ट्राइब में, सेवा विवाह होता है खस्सी और थारू ट्राइब में, दूध लोटवा विवाह होता है गोंड में, राजी खुशी विवाह होता है हो ट्राइब में, चुटकुट्टा बोलते हैं थारू ट्राइब के विवाह को, प्रेत विवाह होता है नयूर ट्राइब में, प्रेत विवाह।
स्पेशल लॉज देखेंगे कॉन्स्टिट्यूशन के हिसाब से बनाए गए related to protection of scheduled tribe. तो एक है सिविल राइट्स प्रोटेक्शन एक्ट 1955 में आया था, इसको अमेंड किया गया था 1976 में। फिर आता है प्रिवेंशन ऑफ एट्रोसिटीज़, बहुत important, scheduled caste and scheduled tribes act 1989 वाला है। एक है मिनिमम वेजेस एक्ट 1948, ये जो मतलब बंधुआ मजदूर बना देते थे उनको, उससे रिलेटेड है कि भैया ऐसा नहीं है, मिनिमम वेज तो देना ही पड़ेगा। Prohibition of bonded labour act 1976 में आया था। Prohibition of child labour act 1986 में आया था। ये सब ट्राइबल से भी रिलेटेड है, चाइल्ड लेबर वाला और नॉर्मल से भी रिलेटेड है, बट ठीक है ट्राइबल से भी रिलेटेड है। Tribal population on island groups देखेंगे। ओंग ट्राइब कहाँ रहता है? ये रहता है, ये, ये रेस है, नेग्रीटो रेस है, लिटिल अंडमान पे ये रहता है। सेंटिनलिस, ये भी नेग्रीटो रेस है, ये सेंटिनल्स आइलैंड पे रहता है। ये तो बहुत खतरनाक होते हैं, ये तो अपने आप को बिल्कुल कट ऑफ रखते हैं, कोई जाता है तो उसे मार भी देते हैं। जरावा ट्राइब, ये भी नेग्रीटो, अ, रेस है और ये मिडिल एंड साउथ अंडमान में रहता है। फिर आता है ग्रेट अंडमानीज, ये नेग्रीटो ट्राइब है, ये भी, अ, रेस है, स्ट्रेट आइलैंड पे ये रहते हैं। फिर आता है सोम्पेन ट्राइब, मंगोलाइड है, ग्रेट निकोबार में रहते हैं। निकोबारीज, ये मंगोलाइड है, मंगोलाइड और ग्रेट निकोबार में रहते हैं। चलिए आदिवासी वर्ड जो है, Adivasi word was first use by Thakkar Bappa for scheduled tribes tribes. Jaipal Singh was the first to use Adivasi word in constituent assembly. Scheduled tribe is enlisted in fifth schedule of Indian constitution. Fifth schedule जो है हमारा, इस शेड्यूल्ड ट्राइब से ही रिलेटेड है। फिर आता है no scheduled tribes, very important, no scheduled tribes found in state of Pondicherry, Delhi, Chandigarh, Haryana and Punjab. कोई भी शेड्यूल्ड ट्राइब यहाँ पे नहीं रहता है। फिर आ जाए इधर, the Toda, the Toda and Jaunsari tribes observe the practice of polyandry. Polyandry ये करते हैं। पॉलीएंड्री मतलब एक महिला ज़्यादा मर्दों से विवाह कर लेती है, पॉलीगेमी होता है, पॉलीएंड्री होता है। Where does Bodo tribe live? तो बोडो ट्राइब जो है ये आसाम की ट्राइब है, गारो हिल्स में रहती है, आसाम मेघालय टाइप की। Where does Garo tribe live? ये मेघालय में रहते हैं। Meghalaya has largest population of Khasi and Garo languages, ठीक है, ये दोनों लैंग्वेज बोलने वाले सबसे ज़्यादा यहाँ पे रहते हैं। Which tribe practised slash and burn cultivation? तो खसी ट्राइब जो है slash and burn, burn cultivation करता है। इसका मतलब ये है कि एक एरिया में पेड़ पौधे को काट देंगे और उस एरिया में खेती करेंगे, फिर क्या होगा वहाँ पे जब वो उपज, उपज उसकी कम होने लगेगी तो उसको जला के वो आगे बढ़ जाएंगे, फिर अगला एरिया क्लियर करेंगे, ये प्रोसेस चलता रहेगा।
At present 75 tribes of India have the status of particularly vulnerable tribal group PVTG. Which tribe is found in Kerala? Kerala में मिलते हैं Kurumba tribe. Which tribe maintains a joint family system? यह है थारू ट्राइब, थारू ट्राइब। अब हम ट्राइबल्स को मैप पे देख लेते हैं। ट्राइबल कम्युनिटी लद्दाख में, लद्दाख में कौन सी ट्राइब दिख रही है? लद्दाख में है बखरवाल, चंगपा, सिप्पी और गर्रा। जम्मू में, जम्मू एंड कश्मीर में डोगरा, बकरवाल, गड्डी और गुज्जर। तो बकरवाल क्या है? बकरी, भेड़ बकरी चला चराते हैं। इसके अलावा हिमाचल प्रदेश में गड्डीज, स्वांगला और गुज्जर। उत्तराखंड में जौनसारी, जौनसरी, बुक्सा, भोटिया और राजी। ठीक है, पंजाब में नहीं दिख रहा है कुछ भी, हरियाणा में भी नहीं दिख रहा है। थारू उत्तर प्रदेश, थारू उत्तर प्रदेश, ठीक है, अगरिया, थारू और अगरिया उत्तर प्रदेश। बिहार में बैगा दिख रहा होगा। झारखंड में संथाल, मुंडा, उरांव हो। फिर आपका, अ, सिक्किम में शेरपा, लेप्चा, भूटिया एंड सो ऑन। ये बहुत सारे हैं, आप देख लेना इसको, ठीक है, आप एक नज़र मार लो, पैनी नज़र, ठीक है। अब union territory of India and related facts देखेंगे। Union territory of India and related facts चलिए देख लेते हैं। अंडमान एंड निकोबार आइलैंड, इसका इस्टेब्लिशमेंट हुआ था कब? फर्स्ट नवंबर 1956 को। फर्स्ट नवंबर 1956 को इसका इस्टेब्लिशमेंट हुआ था। कैपिटल इसका कहाँ है? पोर्ट ब्लेयर है। इसका एरिया कितना है? 8249 किलोमीटर है। यहाँ पे टोटल तीन डिस्ट्रिक्ट है। यहाँ पे लैंग्वेज चलते हैं, ऑफिशियल लैंग्वेज हिंदी, अंडमानी, निकोबारी, बांग्ला, तमिल तमिल और तेलुगु भी चलता है। चंडीगढ़ एक नवंबर उन्नीस सौ छियासठ को बना था। चंडीगढ़ कैपिटल है इसका। एरिया कम है, 114 स्क्वायर किलोमीटर है। टोटल डिस्ट्रिक्ट एक ही है, चंडीगढ़ ही। हिंदी, पंजाबी और इंग्लिश यहाँ पे बोला जाता है। दादर एंड नागर हवेली एंड दमन एंड दीव 26 जनवरी 2020 को बना है, लेटेस्ट है ये। दमन इसकी कैपिटल है। 603 स्क्वायर किलोमीटर का एरिया है, टोटल तीन डिस्ट्रिक्ट है। गुजराती और हिंदी यहाँ का ऑफिशियल लैंग्वेज है। लक्षद्वीप एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को बना था with Kavaratti as a capital. बत्तीस स्क्वायर किलोमीटर, सबसे कम एरिया वाला यूटी यही है। एक ही डिस्ट्रिक्ट है, जर-, जेसरी, महल और मलयालम यहाँ पे ऑफिशियल लैंग्वेज के तौर पे यूज किया जाता है। दिल्ली फर्स्ट नवंबर 1956 को बना था, दिल्ली कैपिटल है इसका। चौदह सौ तिरासी स्क्वायर किलोमीटर का एरिया है, ग्यारह डिस्ट्रिक्ट है इसमें। हिंदी, पंजाबी, उर्दू और इंग्लिश यहाँ पे बोली जाती है।
ऑफिशियल लैंग्वेज के तौर पे। पौंडीचेरी एक नवंबर उन्नीस सौ चौवन को बने, बना था। कैपिटल पौंडीचेरी है, चार सौ बानवे स्क्वायर किलोमीटर का एरिया है, चार टोटल डिस्ट्रिक्ट है, तमिल, इंग्लिश, तेलुगु, मलयालम और फ्रेंच यहाँ की ऑफिशियल लैंग्वेज है। जम्मू कश्मीर बना है after Jammu Kashmir reorganisation act इकतीस अक्टूबर 2019 को। श्रीनगर कैपिटल है एंड चौवन हज़ार छः सौ चौबीस स्क्वायर किलोमीटर का एरिया है, बाईस इसमें टोटल डिस्ट्रिक्ट है। उर्दू, डोगरी, कश्मीरी और हिंदी, इंग्लिश भी यहाँ पे बोली जाती है। लद्दाख भी एक यूटी है, यहाँ पे ये भी बना था जम्मू कश्मीर से अलग होके एक ही डेट में थर्टी फर्स्ट अक्टूबर 2019 को। लेह इसका कैपिटल है, एक लाख अड़सठ हज़ार पचपन स्क्वायर किलोमीटर का एरिया है, ज़्यादा है एरिया ये। दो ही डिस्ट्रिक्ट है, लद्दाख, उर्दू और इंग्लिश यहाँ की ऑफिशियल लैंग्वेज है। नेक्स्ट देखते हैं, who among the Indian states is called Kohinoor of India. तो कोहिनूर ऑफ इंडिया बोलते हैं आंध्र प्रदेश को। The city of Chandigarh design by French architecture Le Corbusier, Le Corbusier ने इसको आर्किटेक्ट किया था। Is famous for modern architecture and town planning. Le Corbusier, ये केबीसी में पूछा गया था ये सवाल, केबीसी कौन बनेगा करोड़पति में। According to the area which are the three largest states of India respectively. सबसे एरिया वाइज सबसे बड़ा है राजस्थान, फिर है मध्य प्रदेश और फिर है महाराष्ट्र। बट पॉपुलेशन वाइज सबसे ज़्यादा पॉपुलेशन रहती है उत्तर प्रदेश में। Which state है third largest population and twelfth largest area in the India, area in India ये है बिहार। यहाँ पे eight point something, eight point nine I think seven के आसपास पॉपुलेशन रहती है और एरिया जो है यहाँ पे कम ही है, ज़्यादा नहीं है। How many states does Assam's border touch? तो ये टच करता है सात स्टेट को, अरुणाचल प्रदेश को करता है, नागालैंड को करता है, मणिपुर को करता है, मिजोरम को करता है, वेस्ट बंगाल को करता है, मेघालय को करता है और त्रिपुरा को करता है। तो बहुत सारे नॉर्थ ईस्ट के ऑलमोस्ट सभी स्टेट्स को टच कर देता है। ठीक है, अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मणिपुर, सिक्किम छोड़ के ये लगभग सबको टच कर ही रहा है। Arunachal Pradesh, Nagaland, Manipur, Mizoram, West Bengal, Meghalaya, Tripura. Which state of India touches maximum states boundary? ये है Uttar Pradesh. According to 2011 census which district of Uttar Pradesh has highest population density? ये है गाजियाबाद। गाजियाबाद की पॉपुलेशन डेंसिटी सबसे ज़्यादा है उत्तर प्रदेश में। Which is the smallest state in terms of area? Goa. Goa का एरिया बहुत कम है। In terms of population which is the largest union state of India? ये है union territory Delhi. Which state of India has most district? तो सबसे ज़्यादा डिस्ट्रिक्ट है उत्तर प्रदेश में, उत्तर प्रदेश में। हम्म, चलिए अब देखते हैं नेक्स्ट है which states touch the border of Kerala. ये है कर्नाटक और तमिलनाडु, दो स्टेट हैं जो केरल के बॉर्डर को टच करते हैं। At present the number of states is 28 and number of union territories 8। याद होना चाहिए, लेटेस्ट है ये, पहले 27 था अब 28 हो चुका है। यूटी पहले 7 था अब 8 हो चुका है। How many states touch the border of Chhattisgarh? ये 7 है, सात, सात स्टेट जो है बॉर्डर लगाते हैं छत्तीसगढ़ के साथ। ये है मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, झारखंड, उड़ीसा, महाराष्ट्र और आंध्र प्रदेश और तेलंगाना। आगे बढ़ेंगे। In which year was the status of union territory granted to Delhi? ये दिया था, दिया गया था 1956 में। Which is the first digital state of the country? Digital state first है Kerala. Kerala is the right answer. Kerala पहला क्या है? डिजिटल स्टेट है। What is the summer capital of Himachal Pradesh? Himachal Pradesh का समर कैपिटल है Shimla, Shimla. How many states and union territory of India share international border, border boundaries? तो ये 18 स्टेट हैं, 18 स्टेट और यूनियन टेरिटरी मिला के इंटरनेशनल बॉर्डर को टच करते हैं। When was the state of Jammu Kashmir reorganise? तो ये रीऑर्गेनाइज हुआ है 31 अक्टूबर 2019 को, ये इफेक्टिव डेट है। Which new union territory has been formed by merging Dadra and Nagar Haveli and Daman and Diu? तो ये अब बन गया है Dadra and Nagar Haveli and Daman and Diu, ठीक है, इन्हीं दोनों को मर्ज करके इनका नाम सब मिला के कर दिया। The state of Meghalaya was formed as an autonomous state under Assam on second April 1970। एक फैक्ट है, याद रखना। इंपॉर्टेंट रिसर्च सेंटर्स देखेंगे इंडिया के, इंपॉर्टेंट रिसर्च सेंटर देखेंगे इंडिया के। What is the name of India's first Antarctica research centre? इसका नाम है दक-, दक्षिण गंगोत्री, 1984 में बना था, अब ये नहीं काम होता है यहाँ पे। In the year 1989 India establish its second scientific research centre at Maitri on the continent of Antarctica. तो मैत्री अभी चल रहा है, दक्षिण गंगोत्री बंद हो चुका है। By what name is the third Indian research centre establish in Antarctica? इसका नाम है भारती, 2012 में बनाया गया है। Where is India's rice research institute located? ये कटक उड़ीसा में पड़ता है, कटक उड़ीसा में। India, Indian rice research institute Cuttack Orissa में। Where is national dairy research institute located? ये है करनाल हरियाणा में। करनाल दूध दही का खाना घर मेरा Haryana. Where is the Indian pulses research institute located? ये है कानपुर में। Central food technological research institute is located in Mysore. क्या है? Central food technological research institute कहाँ पे लोकेटेड है? मैसूर में लोकेटेड है। Where is national milk developmental council located? ये है आनंद गुजरात में। आनंद, अगर आप भुज से कभी जाओगे दिल्ली की तरफ तो आपको आनंद स्टेशन मिलेगा। नेशनल मिल्क डेवलपमेंट काउंसिल यहाँ पे लोकेटेड है। Where is national academy of agricultural research management located? ये है हैदराबाद तेलंगाना में, ठीक है, हैदराबाद तेलंगाना में। चलिए आगे बढ़ते हैं।
Where is University of Horticulture and Forestry located? ये है सोलन, हिमाचल प्रदेश में। Where is the National Cropping Forestry Research Centre located? ये है झांसी, उत्तर प्रदेश में, झांसी उत्तर प्रदेश में। Central Institute of Engineering related to research and development work on tools and machines used in agriculture is established at, answer होगा Bhopal, Bhopal. Central Institute of Engineering related to research and development work on, on tools and machine, ये है भोपाल में। Where is the Central Arid Zone Research Station located? ये है हैदराबाद, तेलंगाना में। वेयर इज, आपको पता है ना हैदराबाद तेल-, तेलंगाना की राजधानी है और अमरावती है आंध्र प्रदेश की। 2014 के बाद ये डिसाइड हुआ है, ठीक है। मतलब शुरू में डिसाइड हुआ कि था कि 10 साल तक हैदराबाद कॉमन कैपिटल रहेगा, लेकिन अमरावती बन गया है अभी कैपिटल आंध्र प्रदेश का। Where is the Central Institute for Sub Tropical Horticulture located? ये है लखनऊ, उत्तर प्रदेश में। Where is Indian Diamond Institute located? Diamond, आहा, ये सूरत गुजरात में है। National Botanical Research Institute is located in Lucknow. याद रखना, National Botanical Research Institute Lucknow. Next देखेंगे, where is Central, uh, Mining Research Institute located? ये है धनबाद, झारखंड में। सेंट्रल माइनिंग इंस्टीट्यूट कहाँ पे लोकेटेड है? धनबाद, झारखंड में। Where is the headquarter of Indian Bureau of Mines located? ये है नागपुर, महाराष्ट्र में, नागपुर महाराष्ट्र में। Important research institute of India देखेंगे। National Institute of Occupation, Occupational Health ये लोकेटेड है अहमदाबाद में। सेंट्रल बिल्डिंग रिसर्च इंस्टीट्यूट ये रू-, रुड़की जो कि पड़ता है उत्तराखंड में, ये लोकेटेड है। Central Plantation Crop Research Institute ये कुडलू में लोकेटेड है। Centre for Molecular and Cellular Biology ये हैदराबाद में लोकेटेड है। सेंट्रल रोड रिसर्च इंस्टीट्यूट ये नई दिल्ली में लोकेटेड है। आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया ये नई दिल्ली में लोकेटेड है। सेंट्रल लेदर रिसर्च इंस्टीट्यूट ये लोकेटेड है चेन्नई में। Central Food Technological Research Institute ये मैसूर में लोकेटेड है। Central Glass and Ceramic Research Institute ये कोलकाता में लोकेटेड है। Central Fuel Research Institute Dhanbad में लोकेटेड है। Central Mechanical Engineering Research Institute ये दुर्गापुर में लोकेटेड है। इंडियन मेट्रोलॉजिकल ऑब्जर्वेटरी है न्यू दिल्ली में। इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ पेट्रोलियम है देहरादून में। इसके अलावा फिर आता है नेशनल एरोनॉटिकल लेबोरेटरी कहाँ पे है? ये बेंगलुरु में है। नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ ओशियोनोग्राफी है पणजी गोवा में। डीजल लोकोमोटिव वर्क्स ये वाराणसी में है। Central drug, Drug Research Institute Lucknow में है। टेक्सटाइल रिसर्च इंस्टीट्यूट अहमदाबाद में है। All India Institute of Medical Sciences कहाँ पे है? ये नई दिल्ली में है। Tata Institute of Foundational Research ये मुंबई में है। हाई अल्टीट्यूड रिसर्च लेबोरेटरी ये कहाँ पे है? गुलमर्गा में है। एंड नेशनल इन्वायरमेंटल इंजीनियरिंग रिसर्च इंस्टीट्यूट है नागपुर में। इंडियन एग्रीकल्चरल रिसर्च इंस्टीट्यूट ये है नई दिल्ली में। Indian Institute of Natural Resin and Gums ये है रांची में। नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ वायरोलॉजी ये है पुणे में। सेंट्रल फॉरेस्ट रिसर्च इंस्टीट्यूट है देहरादून में। फिर आता है Central Salt and Marine Chemicals Research Institute located है भावनगर गुजरात में, भावनगर गुजरात में। अब हम देखेंगे natural disasters and management. So India is divided into how many seismic risk zone? ये चार सिस्मिक रिस्क जोन में हमें बांटा गया है, चार सिस्मिक रिस्क जोन में हमें बांटा गया है। Which region of India is not high intensity seismic belt? ये है कर्नाटक प्लेटू, ये कोई high seismic, high intensity seismic belt नहीं है। अब हम देखेंगे इंडियन अर्थक्वेक वल्नरेबिलिटी जोन। तो देखिए जोन फाइव, वन टू थ्री फोर फाइव करके जोन में बांटा गया है। जोन फाइव जो है हमारा वो है very high, very high damage risk. तो ये इसमें इंटेंसिटी नाइन या इससे ज़्यादा होगी, जो रिक्टर स्केल है उस पर इंटेंसिटी नाइन या उससे ज़्यादा होगी। इसमें जो रीजन है वो एरिया आता है नॉर्थ ईस्टर्न इंडिया का, जम्मू एंड कश्मीर आता है इसी में, लद्दाख आता है, हिमाचल प्रदेश आता है, उत्तराखंड आता है, रण ऑफ कच्छ आता है, नॉर्थ बिहार आता है, अंडमान एंड निकोबार आइलैंड भी इसी में आता है। फिर आता है जोन नंबर फाइव। जोन नंबर फाइव में हाई डैमेज रिस्क है, मतलब उससे कम है, जोन फाइव से थोड़ा कम है। इसमें इंटेंसिटी आठ होगी रिक्टर स्केल पे। इसमें फिर अगेन जम्मू कश्मीर आएगा आपका, लद्दाख भी आता है इसी में, और इसके अलावा आपका certain areas of Himachal Pradesh, Sikkim आएगा इसमें, ठीक है। फिर आएगा आपको नॉर्थ ऑफ यूपी, गंगा यमुना दोआब आएगा इसी में, बिहार आएगा, दिल्ली आएगा, वेस्ट कोस्ट ऑफ महाराष्ट्र आएगा, इसके अलावा आपका वेस्ट ऑफ राजस्थान भी इसी में आएगा। फिर आता है जोन थ्री, मॉडरेट डैमेज इसमें होता है, मॉडरेट डैमेज रिस्क, इंटेंसिटी होगी सात। केरल आएगा, गोवा आएगा, गुजरात आएगा, यूपी आएगा, वेस्ट बंगाल आएगा, राजस्थान आएगा, एमपी आएगा, बिहार आएगा, झारखंड आएगा, इसके अलावा Chhattisgarh, Maharashtra, Orissa, Andhra Pradesh, Tamil Nadu, Karnataka and parts of Punjab भी इसी में आता है। और जोन टू जो है लो डैमेज है, यहाँ पे इंटेंसिटी छः होगी और रिमेनिंग एरिया जो भी इंडिया की बच गई है उसमें जोन टू में आ जाती हैं। फिर आपका देखेंगे हम आ, तो परसेंटेज वाइज भी वाइज भी यहाँ पे दिया हुआ है। हाई रिस्क वाला जो है सबसे हाई रिस्क वाला जोन फाइव वो है बारह परसेंट, उससे नीचे वाला जोन फोर वाला अट्ठारह परसेंट, फिर सत्ताईस और फिर तिरालीस परसेंट।
Which region of Uttar Pradesh is most affected by floods? तो यहाँ पे ईस्टर्न रीजन जो है फ्लड से ज़्यादा अफेक्टेड है, बिकॉज जो नेपाल से नदियाँ आती हैं वो थोड़ा सा eastern part of Uttar Pradesh cover करती हैं और ऑलमोस्ट नॉर्थ बिहार को तो पूरा ही कवर कर लेती हैं। Which region of India receives the most rainfall in winter? तो ये कोरोमंडल कोस्ट जो है, यानी कि जो तमिलनाडु वाला ईस्ट साइड वाला जो कोस्ट है उसे कोरोमंडल कोस्ट कहते हैं, वहाँ पे ज़्यादा रेनफॉल होता है और ये विंटर रेनफॉल बोलते हैं, रि-, अ, जो रिट्रीटिंग मानसून होता है उसके वजह से ये होता है। नेक्स्ट आता है flood areas in India include the lower Ganges plain, यहाँ पे फ्लड आता है खूब, ब्रह्मपुत्रा वैली भी आता है, and Mahanadi, Krishna Godavari deltaic region of Kaveri river, यहाँ पे फ्लड्स आते हैं। Which are the most flood affected state of India? ये है बिहार और असम। हर साल यहाँ पे बाढ़ आना ही आना है, बिहार और असम बर्बाद है इस चक्कर में। What substances come out from volcanic eruption? तो इसमें लावा निकलता है, आस निकलता है जो वो राख जैसा, वाटर वेपर एंड गैस वगैरह निकलता है। Where is the headquarter of geological survey of India located? ये है कोलकाता में। कोलकाता में जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया का हेडक्वार्टर है। अब हम देखेंगे वोल्केनोज इन इंडिया। सबसे पहले बैरन आइलैंड जो कि एक एक्टिव वोल्केनो है, ये अंडमान आइलैंड का है। एशिया का वन ऑफ द, मतलब एक ही ये, अ, एक्टिव वोल्केनो है और इंडिया का तो है ही। नारकोल, <clears throat> नारकोंडम ये एक्सटिंक्ट है, बंद हो चुका है, अंडमान आइलैंड का ही है। डेक्कन ट्रैप ये भी बुझ चुका है, अब नहीं इरप्ट होता है, एक्सटिंक्ट है, महाराष्ट्र में है। बाराटांग ये भी एक्सटिंक्ट हो चुका है, अंडमान आइलैंड में है। धीनोधर हिल्स एक्सटिंक्ट हो चुका है, गुजरात में है। धोसी हिल एक्सटिंक्ट हो चुका है, हरियाणा में है। ये सब वोल्केनो इरप्शन होते थे पहले, लेकिन अब एक्सटिंक्ट हो चुके हैं। फिर आता है तोसम हिल। तोसम हिल कहाँ पे है? ये भी बंद हो चुका है, हरियाणा में है। इधर आ जाओ। <clears throat> Where was the country's first disaster management training institute establish? ये लातूर, अ, महाराष्ट्र में स्टैब्लिश हुआ था। Country's first disaster management training institute Latur Maharashtra. Where is tsunami warn-, warning centre located? ये हैदराबाद में है। सुनामी की वार्निंग, अब आप सोचो सुनामी तो ज़्यादा कहाँ आती है, अपने, अ, नीचे की तरफ वाले एरिया में आती है, बट ठीक है, सुनामी हैदराबाद में लोकेटेड है। Warning. A geophysicist who studies earthquake and mechanical characteristic of earth is called seismologist. Seismologist is the right answer. From the year 2007, India started the world's most modern tsunami warning system in Indian Ocean. India इसमें पहल उठाया है। Which gas was responsible for Bhopal gas tragedy in December 1984? ये है मिथाइल आइसोसाइनेट। साइनाइट मत ध्यान रखना, साइनेट ध्यान रखना। Nodal ministry for disaster management in India देख लेते हैं एक बार।
तो नेचुरल और एंथ्रोपोजेनिक जो डिजास्टर होगा उसके लिए होम मिनिस्ट्री नोडल, अ, मिनिस्ट्री होगी, वो उस पर एक्शन लेगी और इसको कंट्रोल करेगी। फेमिन्स के लिए मिनिस्ट्री ऑफ एग्रीकल्चर, बिकॉज भुखमरी से ही होता है फेमिन्स, अकाल पड़ता है। फाइट डिजास्टर ये होता है सिविल, अ, फ्लाइट डिजास्टर, सॉरी फाइट की जगह फ्लाइट होगा, ये सिविल एविएशन इसकी, अ, जो मिनिस्ट्री है वो इसको डील करेगी। रेलवे डिजास्टर के लिए रेल मिनिस्ट्री, केमिकल डिजास्टर के लिए मिनिस्ट्री ऑफ इन्वायरमेंट, पेंडेमिक्स अगर आ जाए, एपिडेमिक आ जाए तो हेल्थ मिनिस्ट्री इसको टेक ओवर करती है। न्यूक्लियर डिजास्टर हुआ तो मिनिस्ट्री ऑफ न्यूक्लियर एनर्जी इसको डील करती है। फिर नीचे एक फैक्ट है, in 2005 national institute of disaster management New Delhi वाला replaced national centre for disaster management with, uh, 1995 में विथ होम मिनिस्टर। अब हम देखेंगे मिसलेनियस, मिसलेनियस आ गया, इसको देख लेंगे। तो मिसलेनियस को एक एक करके देखते हैं। मिसलेनियस इंफॉर्मेशन में geography में पहला इसमें देखिए, which river flows through all three ranges of Himalaya, तो ये है Sutlej river. Which iron ore is found in most of the rock formations in India, answer है Dharwad system. A AG mark is quality standard of food product, ठीक है, एग्रो मार्क बोलते हैं, एजी मार्क शॉर्ट में लिखा रहता है। Who is the state animal of, actually what होना चाहिए, what is the state animal of Chhattisgarh, तो ये होगा wild buffalo. Where is the Himalayan mountain mountaineering institute located, ये दार्जिलिंग में है। Where is Diamond Harbour and Salt Lake City located, ये कोलकाता में है। Which state has the highest area of saline soil, ये गुजरात में है, ठीक है, नमक ज़्यादा होता है यहाँ पे मिट्टी में। The floating, uh, island made of silt and vegetation is in the Loktak lake of Manipur are locally called phumdis, phumdis, phumdis बोलते हैं इसको। Which is the oldest tribal group in South Asia, South East का ओल्डेस्ट, साउथ एशिया का ओल्डेस्ट ट्राइबल ग्रुप है Gond. What is the name of first nuclear reactor installed in India, तो इसका नाम है Apsara, Apsara. Which is the most populous district of country, तो ये है थाने डिस्ट्रिक्ट। थाने डिस्ट्रिक्ट जो है मोस्ट पॉपुलस डिस्ट्रिक्ट है हमारी कंट्री का। The district which with the least forest area in Chhattisgarh is, uh, Janjgir Champa, while the district with the highest forest area in is Surguja, Surguja. Where is NEERI? NEERI क्या होता है? National environmental engineering research institute होता है। ये कहाँ पे लोकेटेड है? ये लोकेटेड है नागपुर में।
Which type of drainage system predominantly forms in the rivers of South India? तो ये लोकल ड्रेनेज सिस्टम जो है, अ, प्रीडोमिनेंटली फॉर्म करता है रिवर्स ऑफ साउथ इंडिया में। The principal tributaries of Indravati are Nandiraj, uh, Narangi, Kotri and Nimbra. Nimbra. What is the correct descending order of states in sugar cane production? तो ये है उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र, कर्नाटका और तमिलनाडु। सबसे ज़्यादा उत्तर प्रदेश में, फिर महाराष्ट्र में, फिर कर्नाटका में और फिर तमिलनाडु में। When is world soil day celebrated? ये सेलिब्रेट किया जाता है 5 दिसंबर को, 5 दिसंबर को। Which state has the highest production of pulses? ये है Madhya Pradesh. On which river is Indira Sagar dam located? ये है नर्मदा नदी पे। Which national park was first established in India? ये है Jim Corbett national park, Jim Corbett national park. Which city of India is known as pink city? ये है Jaipur, Jaipur pink city of India है। Which state of India is known as Silicon Valley? ये है Bengaluru, Bengaluru is the right answer. Sikkim is the world's first fully organic state. It was also declared the first open defecation free state under Swachh Bharat Abhiyan. Which state of India is known as Silicon State? यह है Karnataka. Where is jute industry located in Chhattisgarh? यह है Raigarh. What is the number of cropping climates in Uttar Pradesh? यह है टोटल 9। Which district of Chhattisgarh has 3 mines? यह है Dantewada district, Dantewada district. Where is Jungle Mahal region located? यह है वेस्ट बंगाल में। Which language is the most spoken language after Hindi in India? ये है Bangla language. Khasi belongs to which language group? ये है ऑस्ट्रिक, ऑस्ट्रिक ग्रुप से बिलोंग करता है। Dhanbad the most densely populated district of Chota Nagpur plateau is famous for the development and industrialisation of the mining industry. Which is the major gypsum producing state of India? ये है राजस्थान। अब हम देखेंगे एक तरफ स्टेट है, दूसरी तरफ district included in Delhi NCR. Haryana जो है, हरियाणा का जो गुड़गांव है, फरीदाबाद है, पलवल है, ये सब इंक्लूडेड हैं दिल्ली नौ नेशनल कैपिटल रीजन में। पानीपत, रोहतक, सोनीपत, रेवाड़ी, झज्जर, भिवानी, महेंद्रगढ़, चरखी दादरी, नूह, जींद, करनाल, ये सब एनसीआर में आते हैं। उत्तर प्रदेश का गाजियाबाद, गौतम बुद्ध नगर यानी कि नोएडा या एंड ग्रेटर नोएडा को ही गौतम बुद्ध नगर बोलते हैं। मेरठ, बागपत, बुलंदशहर, हापुड़, मुजफ्फरपुर, मुजफ्फ-, मुजफ्फरपुर, इसके अलावा शामली, ये सब एनसीआर का ही पार्ट है। राजस्थान का भी है अलवर और भरतपुर। चलिए अब हम देखें इधर, in the year 1960 India's first agricultural university was established at पंतनगर। पंतनगर कहाँ पे है? उत्तराखंड में है। चलिए अब हम देखेंगे seventeenth India state of forest report जो कि आया है 2021 में, वेरी इंपॉर्टेंट। तो कैटेगरी वाइज देखेंगे, कंपेरिज-, कंपेरेटिव व्यू में फॉरेस्ट कवर में वेरी डेंस फॉरेस्ट कवर जो कि 19 वाले के हिसाब से ये था परसेंटेज वाइज three point zero two, three point zero two. वही अगर इसमें देखें हम, अ, अभी लेटेस्ट वाले में 2021 वाले में तो ये है 3.04%। फिर अगर हम देखें मॉडरेटली डेंस फॉरेस्ट तो पहले था 9.38, अब है 9.33, थोड़ा कम हुआ है। और वही ओपन फॉरेस्ट की बात करें तो पहले था कितना 2019 के डेटा के हिसाब से 9.26 था और अभी ये 9.34 हो गया है। अब हम देखेंगे टोटल फॉरेस्ट कवर, तो अभी के डेट में अभी का जो डाटा है वो है 21.71%। ये तो रट लो, ये तो रट लो बिकॉज यही पूछेगा। 21.71% है और अगर फिगर में पूछे तो 7,13,789 स्क्वायर किलोमीटर। वही अगर कहे कि टोटल ज्योग्राफिकल एरिया वाइज देखा जाए हमारा, तो हमारा ज्योग्राफिकल एरिया है टोटल 32,87,469 स्क्वायर किलोमीटर। ठीक है, ये कम और ज़्यादा नहीं हो सकता है। States with minimum forest cover area के हिसाब से देखें तो हरियाणा में सबसे कम है 3.63% सबसे कम। फिर सीक्वेंस वाइज देखें तो बिहार का पाँचवें नंबर पे आएगा, हरियाणा के बाद पंजाब, गोवा, सिक्किम और बिहार, सबसे कम हरियाणा में। State with maximum forest cover देखें तो टॉप पे है लक्षद्वीप, जहाँ पे 90.33% जो है टोटल फॉरेस्ट एरिया है। वही दूसरे नंबर पे मिजोरम है विथ 86.41%, फिर अंडमान निकोबार और फिर अरुणाचल प्रदेश। फिर इधर आ जाएं तो हम, हमें मिलेगा UTs with minimum forest cover, तो सबसे कम है चंडीगढ़ में, बीस दशमलव जीरो सात परसेंट है। लक्षद्वीप में और भी कम है, लक्षद्वीप में तो ज़्यादा है एक्चुअली। फिर पुन-, पौंडीचेरी है 10.88%, दिल्ली है और फिर दादर एंड नागर हवेली है। फिर एरिया वाइज देखें तो सबसे ज़्यादा फॉरेस्ट का कवर कहाँ पे है? मध्य प्रदेश में, अ, 77,493 स्क्वायर किलोमीटर में है। पच्चीस दशमलव एक फोर चार परसेंट मध्य प्रदेश का टोटल, अ, जो है ग्रॉस एरिया का परसेंटेज इसमें फॉरेस्ट है। अरुणाचल प्रदेश में देखें तो सेकेंड नंबर पे एरिया वाइज देखा जा रहा है, बट परसेंटेज वाइज सबसे ज़्यादा अरुणाचल प्रदेश टॉप पे है, छत्तीसगढ़, फिर उड़ीसा।
इंपॉर्टेंट फैक्ट देखें तो area forest cover and forest and tree cover total कितना है, फॉरेस्ट और ट्री दोनों, दोनों मिला दिया जाए तो 24.62% है। एरिया वाइज देखें तो eight lakh nine thousand five hundred thirty seven square kilometre. Only forest cover देखा जाए तो 21.71% है और ट्री कवर देखा जाए तो 2.91% है। इन दोनों को जोड़ दिया जाता है, इन दोनों को तो बनता है 24.62%। <clears throat> इंक्रीज इन फॉरेस्ट कवर कितना हुआ है, 1540, अ, स्क्वायर किलोमीटर का इंक्रीज हुआ है। ट्री कवर में 721 स्क्वायर किलोमीटर का इंक्रीज हुआ है। Increase in forest and tree cover दोनों को जोड़ दिया जाए तो 2261 स्क्वायर किलोमीटर यानी कि 1% का इंक्रीज हुआ है। और ओवरऑल 24.62% ज्योग्राफिकल एरिया का फॉरेस्ट है हमारे कंट्री में। टॉप स्टेट विथ इंक्रीज देखा जाए फॉरेस्ट कवर में तो आंध्र प्रदेश टॉप पे है, यहाँ पे 647 स्क्वायर किलोमीटर की इंक्रीज हुई है। फिर तेलंगाना है और उसके बाद उड़ीसा है। वही अगर state, अ, स्टेटस ऑफ मैनग्रोव फॉरेस्ट की बात करें तो वेस्ट बंगाल में सबसे ज़्यादा मैनग्रोव फॉरेस्ट है 2114 स्क्वायर किलोमीटर। गुजरात में फिर दूसरे नंबर पे है 1175 स्क्वायर किलोमीटर और अंडमान एंड निकोबार आइलैंड में 616 स्क्वायर किलोमीटर का फॉरेस्ट कवर है। तो गाइज इस वीडियो में इतना ही, because state and union territory तो आपको पता ही है, ये तो मैंने बताया भी था, ये सेक्स रेशियो और डेट ऑफ फॉर्मेशन इतना आप नहीं रट सकते। सो दैट्स ऑल। अगले वीडियो में हम लोग इसी बुक का अगला टॉपिक कवर करेंगे, कंप्लीट कवर करेंगे। geography में इतना ही, वर्ल्ड geography बचेगी उसको हम लोग कवर कर देंगे एक वीडियो में। मिलेंगे अगले वीडियो में, बाय बाय।